वॉल्फगैंग अर्थ ट्वेल्व से होते हैं, वहीं हैरिसन लोथारियो और वेल्स 2.0 अर्थ 37 और अर्थ 22 से होते हैं। सिस्को उन सभी को देखकर हैरान होता है और वो हैरी से कहता है कि मैंने तुम्हें दूसरे लोगों के साथ दोस्ती करने को कहा था, लेकिन तुमने अपनी डोपलगैंगर से दोस्ती की। तो हैरी उन्हें कहता है कि ये सब बहुत अच्छे हैं और अब हैरी उनसे बात करना शुरू करता है। वेल्स 2.0 जो मशीन गन में बदल चुका था वो पहले ही अपने अर्थ के सिस्को को खा चुका है और उन्हें अकेले काम करना पसंद होता है, इसीलिए वो सिस्को को वहाँ से जाने को कहते हैं। सिस्को वहाँ से चला जाता है। वहीं केलिन उस स्टेचू के टुकड़ों पर रिसर्च करती है, जिससे उसे पता चलता है कि उसमें काफी ज्यादा मात्रा में डार्क मैटर है, जिससे वो सभी को बताती है कि किसी बस मेटा ने इस स्टेचू को कंट्रोल किया होगा। तभी जो भी वहाँ जाते हैं, जो उन्हें बताते हैं कि मुझे उस आदमी के बारे में पता चल गया, उसका नाम जिम वेक्स था, जिस पर जब हमला हुआ तब वो अमेरिकी आर्टिफैक्ट को लेकर जा रहा था। आयरिस देखती है कि उसमें एक बाइसन नेकलेस होता है, जिससे वो समझ जाती है कि वही ब्लैक बाइसन लेडी है जिसे राल्फ ने बस में देखा था। केलिन को जब पता चलता है कि उस नेकलेस के थ्री पीस थे, जिसमें से दूसरा पीस किसी प्राइवेट कलेक्टर के पास है जिसका नाम क्रिप्टोस बैंक्स होता है। और अब वो मीना को पकड़ने के लिए जाने लगते हैं। बेरी राल्फ को उसका सूट पहनने को कहता है क्योंकि सिस्को ने उसके लिए एक सूट बना दिया था, वो जितना चाहे उतना स्टेज हो सकता था। राल्फ ये देखकर काफी हैरान होता है कि उसका सूट एक मामूली कपड़ा है और उसे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। वही हमें क्रिस्टोफ को दिखाया जाता है जिसके पास मीना बाइसन नेकलेस का दूसरा हिस्सा भी लेने के लिए पहुंच जाती है, क्योंकि मीना बाइसन कबीले की आखिरी मेंबर थी और वो चाहती थी कि उनके कबीले की कलाकृतियां दूसरों के पास न रहे, इसीलिए उन्हें हासिल करना चाहती थी। और क्रिस्टोफ जब उन कलाकृति का मजाक उड़ाता है तो उसे गुस्सा आ जाता है और वो अपनी एनिमेटोपैथी पावर की मदद से एक सैनिक स्टैचू से उस पर हमला कर देती है और नेकलेस का दूसरा हिस्सा भी हासिल कर लेती है। मगर तभी बेरी और राल्फ भी वहाँ पहुँच जाते हैं। मीना इससे डर जाती है, मगर वो स्टैचू की मदद से राल्फ को हिट करके दूर गिरा देती है और वहाँ से भागने लगती है। बेरी उसके पीछे जाने लगता है, मगर क्रिस्टोफ उससे मदद मांगता है क्योंकि स्टैचू उसकी तरफ बढ़ रहा था। बेरी अपनी वाइब्रेशन पावर का इस्तेमाल करके उस पुतले को तोड़ देता है, मगर इससे मीना भागने में कामयाब हो जाती है। ये देखकर राल्फ बेरी से कहता है कि तुम उसे पकड़ सकते थे। फिर वो स्टार लैब आ जाते हैं जहाँ केलिन सीसीटीवी फुटेज देखकर उन्हें बताती है कि ब्लैक बाइसन सिर्फ उन्हीं स्टेचू को अपने काबू में कर सकती है जो मूव कर सकते हैं। और अब उन्हें ब्लैक बाइसन यानी मीना के बारे में पता चल जाता है कि पहले वो सांस्कृतिक विज्ञान की प्रोफेसर थी, मगर उसने अपनी नौकरी खो दी क्योंकि छह महीने पहले वो गिरफ्तार हुई थी। उसने संग्रहालय से सोस कला के टुकड़ों को चुराने की कोशिश की।
बेरी उन्हें कहता है कि अब वो नेकलेस के थर्ड हिस्से के पीछे है, इसीलिए हमें जल्द ही उस थर्ड पीस के बारे में इंफॉर्मेशन निकालनी होगी। और अब वो सभी काम पर लग जाते हैं। राल्फ बेरी से कहता है कि तुम मीना को पकड़ सकते थे, लेकिन फिर भी तुमने उसे दूर जाने दिया। तो बेरी उसे बताता है कि मैंने क्रिस्टोफ की जान बचाई। तो राल्फ उसे बताता है कि जब मैं पुलिस वाला था तो मेरे लिए फर्स्ट काम बुरे आदमी को पकड़ना होता था। तो बेरी उसे बताता है कि फ्लैश होने के नाते मेरा पहला कर्तव्य है कि मैं खतरे में होने वाले व्यक्ति की मदद करूं और हम सभी यहाँ यही करते हैं। लेकिन राल्फ को यह बात पसंद नहीं आती। वहीं आयरिस को पता चल जाता है कि नेकलेस के थर्ड पीस को सैंडल सिटी म्यूजियम में लेकर जाया जा रहा है, इसीलिए बेरी और राल्फ मीना को रोकने के लिए निकल जाते हैं। वहीं हमें सैंडल सिटी की वैन में दिखाया जाता है कि मीना अपनी पावर से गुफालू स्टेचू को जिंदा कर देती है और वो नेकलेस का थर्ड पीस भी हासिल कर लेती है। मगर तभी बेरी और राल्फ भी वहाँ पहुँच जाते हैं। मीना उन्हें बताती है कि ये सभी चीजें सीहॉक्स के लोगों की अमानत है और ये किसी म्यूजियम में नहीं हो सकती। बेरी उसे समझाता है कि तुम जो कर रही हो वो सही तरीका नहीं है, लेकिन उसकी बात नहीं सुनती और वो अपने गुफालू स्टेचू से उस पर हमला कर देती है, जिससे बेरी और उस स्टेचू के बीच में फाइट होने लग जाती है। मीना वहाँ से भागने लगती है, लेकिन राल्फ अपने हाथ को स्टेज करके उसे पकड़ने की कोशिश करता है। तभी वहाँ एक इलेक्ट्रिक पोल कुछ लोगों पर गिरने वाला होता है। बेरी राल्फ को लोगों को बचाने को कहता है क्योंकि बेरी के पैर पर चोट लगी थी, मगर राल्फ उसकी बात नहीं मानता और वो मीना को नहीं छोड़ता, जिससे वो पोल एक लड़की पर गिर जाता है, जिससे उसे चोट लग जाती है। इससे राल्फ को दुख होता है कि उसे उस लड़की को बचाना चाहिए था। बेरी उस लड़की को हॉस्पिटल ले जाता है। उस लड़की की हालत अब ठीक होती है, मगर राल्फ खुद को इन सब का जिम्मेदार मानता है, जिससे वो बहुत दुखी होता है। बेरी राल्फ के पास जाता है जो अपने ऑफिस में बैठा हुआ था। राल्फ उसे कहता है कि मैंने जानबूझकर उस छोटी बच्ची को चोट नहीं पहुंचाई, मुझे दुख है कि उसके साथ बहुत बुरा हुआ और एक तरह से ये सारी मेरी गलती है। और अब उसे एहसास होता है कि सुपर हीरो बनना कितना मुश्किल काम है, क्योंकि जब वो सुपर हीरो नहीं था तो उसे लोगों की फिक्र नहीं करनी पड़ती थी, मगर अब उसे सभी लोगों के बारे में सोचना पड़ता है। इसीलिए वो बेरी से कहता है कि तुम ये सब कैसे कर लेते हो। तो बेरी उसे कहता है कि मैं भी हर काम सही तरीके से नहीं कर पाता, क्योंकि मैंने भी कई गलत फैसले लिए हैं और कई बार मेरी वजह से लोगों को चोट पहुंची है। इसीलिए आपको बस अच्छा करने की चाह रखनी है और जब आप अपने तहे दिल से ऐसा नहीं करते तो लोगों को चोट पहुंचती है और मैं तुम्हारी हमेशा रक्षा करूंगा। राल्फ भी इससे खुश होता है। बेरी उसे कहता है कि तुम बहुत अच्छा कर रहे हो और वो छोटी बच्ची सही हो जाएगी और अच्छी बात यह है कि हमने मीना को पकड़ लिया। राल्फ इससे खुश होता है। वहीं हमें दिखाया जाता है कि मीना को डेम्बर का पेन बनाकर जेल में बंद कर दिया जाता है। मगर मीना बड़ी चालाकी से पिन की मदद से वो डेम्बर कप खोल देती है और सीसीपीडी में मौजूद एक डमी पुलिस ऑफिसर की मदद से वहाँ लोगों पर हमला करने लगती है और खुद को आजाद करवा कर वहाँ से निकल जाती है। बेरी और राफ जब स्टारले पहुँचते हैं तो आयरिस और केलिन उन्हें बताती है कि मीना भाग गई। बेरी उन्हें कहता है कि वो वापस से उस नेकलेस को लेने गई होगी जिन्हें म्यूजियम में रख दिया गया था। और अब बेरी राल्फ के साथ उस म्यूजियम में पहुंच जाता है जहां मीना नेकलेस चुरा रही थी। मीना उन्हें कहती है कि ये हार पवित्र है और ये सीओक्स की संपत्ति है, इसीलिए मैं इसे वापस लेकर जा रही हूँ। तो राल्फ उसे कहता है कि तुमने बहुत से लोगों को चोट पहुंचाई है और अब तुम और लोगों को चोट नहीं पहुंचा सकती। मगर मीना वहाँ रखे डायनासोर स्केलेटन को जिंदा कर देती है। इससे राल्फ और बेरी डर जाते हैं। बेरी उस डायनासोर को रोकने की कोशिश करता है लेकिन वो बेरी को हिट करके दूर गिरा देता है। राल्फ मीना को पकड़ने वाला होता है लेकिन तभी वो डायनासोर एक गार्ड को चोट पहुंचाने लगता है, लेकिन इस बार राल्फ मीना को पकड़ने की बजाय उस गार्ड को बचाता है और उसे पूरी तरह से अपनी बॉडी में लपेट लेता है। वहीं बेरी डेम्बर कप की मदद से मीना को पकड़ लेता है। फिर दिखाया जाता है कि बेरी जब स्टार लेब जाता है तो राल्फ को बताता है कि जोए ने मीना को आयरन हाइट जेल के मेटा सेल में बंद कर दिया है, लेकिन उन्हें बाइसन नेकलेस नहीं मिला। तो राल्फ उसे बताता है कि मैंने वो नेकलेस निकाल लिया था और उसे मीना की फैमिली के पास पहुंचा दिया क्योंकि उनकी संपत्ति थी। बेरी भी इससे खुश होता है क्योंकि उसने अच्छा काम किया था। और अब राल्फ वहाँ से उस लड़की से मिलने जाता है जिस पर वो पोल गिरा था और वो अपने हाथों से अलग अलग तरह के बलून बनाकर उसके साथ masti करने लगता है जिससे वो खुश होती है। फिर दिखाया जाता है कि बेरी जब जोए के साथ स्टार लेक जाता है तो सिस्को से बताता है कि हैरी और मल्टीवर्स के दोस्तों ने पता लगा लिया कि हमारे दुश्मन डेवो का पूरा नाम क्लिफर्ड डेवो है। आयरिस सभी को बताती है कि क्लिफर्ड का सोशल मीडिया पर कोई भी रिकॉर्ड नहीं है, मगर हम जानते हैं कि वो कहाँ छिपा होगा। और अब बेरी अपनी टीम के साथ उससे मिलने के लिए उसके घर की तरफ निकल जाता है। वहीं हमें दिखाया जाता है कि मालिश को भी इसके बारे में पता चल जाता है और वो डेवो को बताती है कि मेहमान आने वाले हैं। वहीं बेरी और जोए डेवो के घर के बाहर पहुंच जाते हैं। बेरी के बाकी टीम मेंबर भी तैयार होकर मौजूद रहते हैं ताकि अगर उन्हें किसी की भी मदद की जरूरत हो तो वहां आ सके। बेरी जब डोर बेल बजाता है तो अंदर से मालिश बाहर आती है और यहाँ हमें पता चलता है कि मालिश डेवो की वाइफ होती है। जोए उसे कहते हैं कि हमें क्लिफर्ड डेवो से किसी केस के सिलसिले में बात करनी है। मालिश अंदर से डेवो को बुलाती है और वो अभी नॉर्मल रूप में होता है जो एक व्हील चेयर पर बैठा हुआ था। इससे बेरी हैरान होता है। फिर अब हमें इस एपिसोड की शुरुआत में चार साल पहले का सीन दिखाया जाता है जहां डेवो कॉलेज में पढ़ा रहे होते हैं क्योंकि एक प्रोफेसर थे, मगर उनकी क्लास के स्टूडेंट उनके लेक्चर पर ध्यान नहीं दे रहे थे।
जिससे क्लिफर्ड परेशान होता है। तभी वहाँ मार्लिज आ जाती है जो क्लिफर्ड के लिए खाना लाई थी। क्लिफर्ड मार्लिज से कहते हैं कि इन स्टूडेंट के पास जरा भी ज्ञान नहीं है और मैं चाहता हूँ कि मैं इनके छोटे से दिमाग को इंटेलिजेंट बना सकूं, मगर मैं इतना समझदार नहीं हूँ, इसलिए मैंने अपने दिमाग की क्षमता को बढ़ाने के लिए थिंकिंग कैप का ब्लूप्रिंट तैयार किया है, जिससे मेरी सोचने और ज्ञान की क्षमता बहुत बढ़ जाएगी। इसीलिए तुम्हें मेरे लिए ये थिंकिंग कैप बनानी होगी, क्योंकि एक मैकेनिकल जीनियस होती है। मार्लिज उसे कहती है कि तुम्हारा सपना मेरा सपना है, इसीलिए मैं थिंकिंग कैप जरूर बनाऊंगी। और वो कुछ दिनों की मेहनत के बाद वो थिंकिंग कैप बना लेती है, जिससे डेवो खुश होता है। मगर मार्लिज उसे बताती है कि ये डिवाइस तुम्हारे दिमाग को अनंत शक्ति देगा, इसीलिए इसे चलाने के लिए हमें बहुत अधिक पावर की आवश्यकता होगी, मगर अभी तक ऐसा कोई डिवाइस नहीं बना। तभी उन्हें न्यूज में पता चलता है कि एरिसन वेल्स कणाक विस्फोट करने वाले हैं, इसीलिए एरिसन वेल्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, जहां एरिसन यानी रिवर्स फ्लैश सभी के सवालों का जवाब दे रहा था और वहाँ बेरी और आयरिस भी मौजूद होते हैं। मगर आयरिस का लैपटॉप चोरी होने की वजह से वो उस चोर के पीछे चले गए थे। मार्लिज एरिसन से कहती है कि विस्फोट का बहुत लोग विरोध कर रहे हैं, क्योंकि उनका मानना है कि कणाक विस्फोट की ऊर्जा इतनी खतरनाक होगी कि उससे सेंट्रल सिटी में ब्लैक होल खुलेंगे। मगर एरिसन उसे कहता है कि पहले ही मैंने इन सब की गणना कर ली है, इसीलिए ऐसा होने की बहुत कम संभावना है। और जब मार्लिज उसे अपना पूरा नाम बताती है तो रिवर्स फ्लैश समझ जाता है कि वो डेवो की वाइफ है, इसीलिए वो डेवो से कहते हैं कि मैं तुम्हारा बहुत बड़ा फैन हूँ और मुझे उम्मीद है कि इस कणाक विस्फोट का तुम पर बहुत व्यापक प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि वो फ्यूचर से होने की वजह से सब कुछ जानता था। क्लिफर्ड वहाँ से निकलने के बाद मार्ली से कहते हैं कि एरिसन जानता है कि कणाक विस्फोट सही से नहीं होगा, फिर भी वो इसे करना चाहते हैं, मगर ये हमारे लिए बेहतर मौका है क्योंकि इससे हम थिंकिंग कैप को पावर दे पाएंगे। और उस रात जब कणाक विस्फोट होता है तो डेवो उस थिंकिंग कैप को पहन लेता है, जिससे कणाक विस्फोट की एनर्जी उसके अंदर चली जाती है, मगर वो बेहोश हो जाता है। मार्ली जिससे काफी दुखी होती है क्योंकि उसे लगता है कि वो मर चुका है, मगर तभी उसे होश आ जाता है और कणाक विस्फोट की वजह से डेवो का दिमाग बहुत फास्ट हो जाता है, जिससे उन इक्वेशन को भी सोल्व कर देता है जो आज तक कोई सोल्व नहीं कर पाया। मार्ली जिससे काफी हैरान होती है कि डेवो को सब कुछ पता है, मगर तभी डेवो को कुछ होने लगता है और वो नीचे गिर जाता है क्योंकि उसका दिमाग बहुत पावरफुल होने की वजह से उसके शरीर से ऊर्जा खींच रहा था। वो जब डॉक्टर से चेकअप करवाते हैं तो डॉक्टर बताते हैं कि डेवो के पास बहुत कम समय बचा है और अब डेवो के पैर में लकवा मार जाता है, जिससे वो अपनी जिंदगी से परेशान हो चुका था क्योंकि वो दूसरे बुरे मेटा की बजाय लोगों को सुधारना चाहता था। मार्लिज अपने पति को इस तरह मरते हुए नहीं देख सकती थी, इसीलिए उसने उसके लिए एक होवर चेयर का निर्माण किया जो डेवो के सर से कनेक्ट हो जाती थी और उसके सर को पावर देती थी ताकि वो डेवो के शरीर से पावर न खींच सके। फिर अब हमें प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ बेरी और जोए डेवो के घर पर होते हैं, मगर मार्लिज और डेवो उसके सामने नॉर्मल लोगों की तरह पेश आ रहे थे। जोए उनसे उसके इतिहास के बारे में पूछते हैं। डेवो बताता है कि मैं दक्षिण अफ्रीका में पला बड़ा हूँ और मैंने इतिहास और अर्थमिति की पढ़ाई करने के बाद मैं ऑक्सफोर्ड में एक टीचर बना।
और वहीं मैं मार्लिस से मिला था, मगर अब मैं चार साल से सेंट्रल सिटी यूनिवर्सिटी में बच्चों को पढ़ा रहा हूँ। फिर जो है उनसे उन सभी बस मेटा के बारे में पूछते हैं, मगर डेओ कहता है कि मैं इनमें से किसी को नहीं जानता। बेरी को वहाँ एक समुराई की पेंटिंग मिलती है जिससे बेरी को उस पर शक होता है क्योंकि वो जापानी भाषा बोल सकता था। मार्लिज बताती है कि क्लिफर्ड को सीखना बहुत पसंद है, इसीलिए फ्रेंच, इटालियन और मेंडी जैसी और भी भाषाएं जानते हैं। क्लिफर्ड उन्हें बताते हैं कि मुझे पढ़ना बहुत पसंद है क्योंकि यह मुझे दृष्टिकोण को व्यापक बनाने का अवसर देता है। मार्लिज बेरी और जोय को कहती है कि मेरे पति को अब आराम की जरूरत है। बेरी और जोय वहाँ से चले जाते हैं। वो काफी परेशान होते हैं। वो जब स्टार लैब आते हैं तो पूरी टीम इसी बात को लेकर कंफ्यूज होती है कि क्लिफर्ड ही मेन विलन है या नहीं, मगर बेरी को क्लिफर्ड पर शक होता है कि वही क्रिमिनल मास्टरमाइंड है जिसने बस मेटा को बनाया था, इसीलिए वो सेंट्रल सिटी यूनिवर्सिटी में जाता है, जहाँ क्लास खत्म होने के बाद डेओ से बात करता है और उसे पूछता है कि चार साल पहले आप सेवन जनवरी की रात कहाँ थे, क्योंकि उस वक्त ही कड़ा विस्फोट हुआ था। डेओ से कहता है कि मुझे कुछ नहीं पता और तुम इस तरह मुझे परेशान मत करो। मगर बेरी उसे पूछता है कि क्या आप बस का उपयोग करते हैं। डेओ से कहता है कि तुम मुझसे ज्यादा ही निजी सवाल पूछ रहे हो। बेरी उसे अपना कार्ड देते हुए वहाँ डेओ का कप हासिल कर लेता है ताकि उस पर जांच कर सके। मगर जब केलिन उस मग पर लगे डीएनए को चेक करती है तो उसके रिजल्ट नॉर्मल आते हैं और उसे बताती है कि डेओ मेटा नहीं है। साथ ही सिस्को बेरी को बताता है कि हमने डेओ के पुराने रिकॉर्ड भी चेक किए लेकिन उसके खिलाफ कोई जुर्म के आरोप नहीं है और सभी लोग उसे एक अच्छा इंसान समझते हैं। बेरी उन्हें कहता है कि डेओ जैसा दिखता है वो वैसा नहीं है और मुझे लगता है कि वो कुछ छिपा रहा है, इसीलिए वो सिस्को को उस कप को छूकर वाइप करने को कहता है। सिस्को जब वाइप करता है तो वो देखता है कि डेओ अपनी पत्नी के साथ मजे से खाना खा रहा है। आयरिस बेरी के इस बर्ताव को देखकर उससे अकेले में बात करती है। वो उसे कहती है कि एक वीक बाद हमारी शादी है, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि तुम टेंशन छोड़कर शादी के कामों में मेरी मदद करो। मगर बेरी को पूरा यकीन था कि डेओ ही मास्टरमाइंड क्रिमिनल है, इसीलिए स्टार लैब में उसके बारे में इंफॉर्मेशन निकाल रहा होता है। तभी वहाँ सीसीबीडी में डेओ और मार्ली जा जाते हैं जो बेरी की कैप्टन से कंप्लेन कर देते हैं कि वो उन्हें परेशान कर रहा है। इससे सिंह बेरी पर गुस्सा करते हैं और वो बेरी से कहते हैं कि डेओ के खिलाफ क्राइम का कोई केस नहीं, इसीलिए तुम उससे दूर रहो। फिर आयरिस बेरी के पास आती है और वो इस बात से काफी हैरान होती है कि बेरी अभी भी डेओ के बारे में रिसर्च कर रहा है, इसीलिए उसे कहती है कि एरी सिस्को और केलिन ने डेओ के बारे में सब कुछ जानने की कोशिश की और सभी को यही लगता है कि वो सुपर विलन नहीं है, मगर बेरी मानने को तैयार नहीं होता। तो आयरिस उसे कहती है कि एक हफ्ते बाद हमारी शादी है, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि तुम्हारी जॉब और तुम्हारा विवेक सही रहे।
इसीलिए अभी डेओ पर ध्यान मत दो। रात को जब बेरी स्टार लैब में होता है तो उसे समुराई रोबोट के अंदर से अजीब सी आवाजें आती है और वो देखता है कि उसके अंदर कैमरा लगा हुआ है, जिससे उसका शक यकीन में बदल जाता है कि डेओ उन पर नजर रख रहा है। इसीलिए वो डेओ के घर पर सबूत ढूंढने आता है। मार्ली जब सामान लेने के लिए बाहर जाती है तो बेरी घर में घुस जाता है और छानबीन करने लग जाता है, मगर बेरी को कुछ नहीं मिलता। तभी वहाँ मार्ली जा जाती है, मगर बेरी चुपके से उसे पता चले बगैर वहाँ से निकल जाता है। वो वापस से स्टार लैब में जाकर अपने सभी दोस्तों को बताता है कि मुझे समुराई रोबोट में कैमरा मिला। सिस्को से बताता है कि ये कैमरा एक्टिवेट नहीं था, तो बेरी उसे कहता है कि मैंने इसमें शोर सुना और मुझे पूरा यकीन है कि डेओ हम पर कई हफ्तों से नजर रख रहा था। सभी बेरी की हरकतों से समझ जाते हैं कि वो डेओ के घर में घुसा है। सभी से परेशान होते हैं। बेरी उन्हें समझाता है कि डेओ जैसा दिखता है वो वैसा नहीं है और वो हमेशा हमसे एक कदम आगे रहा है। तभी बेरी को जोए का कॉल आता है क्योंकि मालिश ने बेरी की सी से कंप्लेन कर दी थी कि वो उनके घर में घुसा था क्योंकि उसने कैमरे में उसे रिकॉर्ड कर लिया था। इसीलिए वो सी से कहती है कि पुलिस लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए होती है, ना कि उन्हें परेशान करने के लिए। सी मालिश को विश्वास दिलाते हैं कि बेरी अब आपसे और डेओ से 500 फीट दूर रहेगा। मालिश बेरी को थप्पड़ मारकर वहाँ से चली जाती है। कैप्टन बेरी को दो वीक के लिए सस्पेंड कर देते हैं। फिर हम देखते हैं कि बेरी काफी उदास होता है। तभी आयरिस उसके पास आती है। बेरी उसे बताता है कि मुझे सस्पेंड कर दिया गया है, मगर मुझे अब भी यकीन है कि डेओ ही उन बस मेटा के पीछे है। आयरिस उसे कहती है कि तुम्हें अब ये सब बंद करना होगा। तो बेरी उसे बताता है कि मैंने बहुत से बुरे लोगों का सामना किया, जो लोग मुझसे प्यार करते हैं उन्हें चोट पहुंचाते देखा है, इसीलिए मुझे डेओ बहुत खतरनाक लगता है क्योंकि अभी तक हम उसके बारे में कुछ नहीं जानते और मैं डरता हूँ कि मैं कहीं तुम सबको ना खो दूं। आयरिस बेरी को समझाती है कि हमेशा तुम्हारे पास खोने को कुछ ना कुछ जरूर रहेगा, क्योंकि जब हमारी शादी होगी तो बच्चे होंगे और तुम्हें उनकी भी फिक्र होगी, इसीलिए जैसे जैसे समय बीतता जाएगा हमारे पास खोने के लिए बहुत कुछ होगा, इसीलिए हम इन सभी टेंशन को भुलाकर आज के समय को जीना चाहिए। बेरी भी आयरिस की बात समझ जाता है। बेरी डेओ से बात करने के लिए वापस से यूनिवर्सिटी जाता है। डेओ से कहता है कि मैं तुम्हारी कंप्लेन कर सकता हूँ जिससे तुम्हें जेल हो सकती है, फिर भी तुम मुझसे मिलने क्यों आए? तो बेरी उसे कहता है कि मैं सच जानना चाहता हूँ तुम असलियत में कौन हो। तो डेओ से बताता है कि मैं जानता हूँ कि तुम फ्लैश हो और हम दोनों चार साल पहले उसी रात कड़ाक विस्फोट में मेटा ह्यूमन बने थे। बेरी उसे कहता है कि मैं जानता था कि तुम मेटा हो, मगर जांच में तुम्हारा डीएनए नॉर्मल कैसे आया? तो डेओ से कहता है कि मैं तुमसे कहीं ज्यादा स्मार्ट हूँ और मुझे पहले ही सब पता था। बेरी उसे कहता है कि बस मेटा और समुराई रोबोट के पीछे तुम ही थे, फिर तुमने खुद को मेरे सामने प्रकट क्यों किया? तो डेओ से कहता है कि मुझे तुमसे कोई डर नहीं है और तुम चाहे किसी को भी अपनी मदद के लिए क्यों ना बुला लो, तुम मेरी एबिलिटी नहीं जान सकते और कभी मुझसे ज्यादा नहीं सोच सकते।
क्योंकि मैं सब कुछ जानता हूँ। और उसे साविता, जूम और थोन के बारे में बताता है और कहता है कि उनकी शक्तियाँ मेरे सामने कुछ नहीं, क्योंकि मैं सबसे तेज दिमाग आदमी हूँ। तभी वहाँ क्लास के स्टूडेंट आने लगते हैं, इसीलिए बेरी वहाँ से चला जाता है। जाते जाते डेओ बेरी को उसकी शादी की बधाई देता है, क्योंकि उसे पता था कि एक वीक बाद उनकी शादी है। बेरी से काफी परेशान हो जाता है। वो स्टार लैब जाकर अपने दोस्तों को सारी बात बताता है कि डेओ ने मुझे सब कुछ बता दिया कि वो ही बस मेटा के पीछे है और वो हम सबके साथ खेल रहा है। उसके पास बहुत ही पावरफुल ब्रेन है जिससे वो सब कुछ कर सकता है, जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। बेरी डेओ को थिंकर नाम देता है। तभी वहाँ वेली भी आ जाता है, जिसे देखकर सभी खुश होते हैं क्योंकि वो ब्लू वैली ट्रिप से वापस आ गया था। वेली उन्हें बताता है कि मैंने अंतरिक्ष में एक स्टारफिश के साथ लड़ाई लड़ी। बेरी अब सभी को कहता है कि हमें डेओ को रोकने के प्लान बनाने होंगे। फिर हमें दिखाया जाता है कि डेओ और मालिज वापस से अपनी फ्यूचर लैब में आ जाते हैं और अब डेओ के काफी देर तक अपने होवर चेयर से अलग होने की वजह से उसकी हालत खराब होने लगती है, जिससे मालिज उससे होवर चेयर से वापस से जोड़ देती है ताकि उसका ब्रेन चार्ज हो सके। अब वो बेरी और आइस को देखने लगते हैं। मालिश डेओ से कहती है कि क्या तुम उन्हें शादी करने दोगे, तो डेओ कहता है कि प्यार के बिना ज्ञान कुछ नहीं है। फिर अब हमें दिखाया जाता है कि आयरिस और बेरी अपनी शादी के गिफ्ट खोल रहे होते हैं क्योंकि उन्होंने अब शादी कर ली थी। बेरी को उन सभी गिफ्ट में एक नाइफ सेट भी मिलता है, लेकिन उसमें सिर्फ एक ही चाकू था। वहीं फिर हमें स्टारले में दिखाया जाता है कि क्रिसमस आने वाला था, इसीलिए सिस्को क्रिसमस ट्री सजा रहा होता है। हैरी भी उसकी मदद करने की कोशिश करता है, लेकिन उसे मदद नहीं करने देता। तभी वहाँ केलिन भी आ जाती है। वो सिस्को से पूछती है कि क्या जिप्सी नहीं आई। सिस्को से बताता है कि हॉलीडे शिफ्ट में काम कर रही है। वहीं हमें क्लिफर्ड को दिखाया जाता है, जिसकी हालत अब उसके दिमाग की वजह से काफी खराब होती जा रही थी। दूसरी तरफ केलिन और हैरी कॉफी शॉप में बैठे हुए होते हैं। तभी वहाँ अनुमेट आकर हमला कर देती है। हैरी गन से अनुमेट पर हमला करने लगता है, लेकिन वो गन को तोड़कर उसे नीचे गिरा देती है। केलिन अब बचने के लिए किलर फोर्स बनने लगती है, लेकिन वो डैम्पर कफ्स पहनाकर उसे रोक लेती है और कहती है कि मैं किलर फोर्स के लिए नहीं बल्कि तुम्हारे लिए आई हूँ। वहीं बेरी और आयरिस जब बाजार से लौट रहे होते हैं तभी डेओ अपनी होवर चेयर पर बैठकर वहाँ पर आ जाता है और बेरी पर हमला करके उसे दूर गिरा देता है। बेरी आयरिस को सेफ जगह छोड़ता है और डेओ पर हमला करने जाता है, लेकिन अपने होवर चेयर के टेंटिकल्स की मदद से बेरी को बेहोश कर देता है और उसे अपने साथ ले जाता है। यह देखकर आयरिस काफी डर जाती है। वो स्टार लैब आकर देखती है कि हैरी घायल हालत में होता है। आयरिस सभी को बताती है कि डेओ ने बेरी को किडनैप कर लिया। जोए भी उसे बताते हैं कि अनुमेट ने केटलिन को किडनैप कर लिया, इससे वो काफी परेशान हो जाते हैं। आयरिस सिस्को से बेरी को वाइप करने को कहती है। सिस्को जब वाइप करता है तो उसे कुछ नजर नहीं आता और शौक लगने की वजह से वो दूर गिर जाता है। वहीं बेरी को जब होश आता है तो डेओ की एडवांस लैब में होता है, जहां वो एक खास सेल में बंद था।
जिसे छूते ही बेरी को शौक लग रहा था। वहीं अनुमेट केलिन को अपने साथ एक पुराने बंद पड़े हॉस्पिटल में ले जाती है, जहां उसने एक नए मेटा डोमिनिकी को घायल किया होता है। वो केलिन को कहती है कि मुझे इसे जिंदा रखना है और मैंने गलती से इस पर शूट कर दिया, जिससे मेरा मेटल का टुकड़ा इसके अंदर चला गया। केलिन उसे कहती है कि मैं इसका इलाज नहीं कर सकती क्योंकि यहाँ मौजूद सभी उपकरण पुराने हैं। तो अनुमेट उसे कहती है कि अगर तुमने इसकी जान नहीं बचाई तो मैं इसके साथ साथ तुम्हें भी मार दूंगी। ये कहकर वहाँ से चली जाती है। केलिन को उसके इलाज का कोई तरीका नजर नहीं आता। तभी डोमिनिकी को भी होश आ जाता है। डोमिनिकी उसे कहता है कि मुझे यहाँ से बाहर निकलना है, मैंने किसी के साथ गलत नहीं किया, मैं चोर नहीं हूँ। और वो केलिन की बातों को उसके बताए बिना ही समझ रहा था। इससे केलिन समझ जाती है कि उसके पास लोगों का दिमाग बढ़ने यानी कि टेलीपैथिक पावर है। वो उसे पूछती है कि तुम्हें अपनी पावर कब मिली, तो बताता है कि कुछ महीने पहले जब मैं बस में चढ़ा था तो डार्क मैटर की वजह से मुझे पावर मिली। फिर वो दोनों किसी तरह वहाँ मौजूद गार्ड से बचते हुए बाहर निकलते हैं, लेकिन अनुमेट वहाँ आकर उन्हें रोक देती है। वहीं बेरी के पास डेओ आता है। बेरी उसे पूछता है कि अभी हम कहाँ हैं, क्या ये तुम्हारी सेंचुरी है, मगर वो कुछ नहीं बताता। तो बेरी उसे कहता है कि अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो सड़क पर ही मार देते, इसीलिए मुझे बताओ कि तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो। तो डेओ से कहता है कि मैं तुम्हें सिखाना चाहता हूँ क्योंकि मैं एक टीचर हूँ। तो बेरी उसे पूछता है कि तुम ये सब क्यों कर रहे हो, तो डेओ से कहता है कि मैं अभी तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा। तभी उन्हें वहाँ डोरबेल की आवाज सुनाई देती है क्योंकि डेओ के घर पर जोए आए थे। डेओ वहाँ से जोए के पास जाने लगता है। बेरी उसे कहता है कि अगर तुमने उन्हें कोई चोट पहुंचाई तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, लेकिन डेओ उसकी बात नहीं सुनता। जोए जब डेओ के घर में आते हैं तो डेओ नॉर्मल रूप में होता है। जोए उसे कहते हैं कि तुमने मेरे बेटे को कहाँ छिपा रखा है। तभी वहाँ हैरी भी आ जाता है। डेओ जो से कहता है कि मुझे तो लगता है कि तुम्हारा बेटा भाग गया। जोए को इससे गुस्सा आता है, लेकिन उनके पास डेओ के खिलाफ कोई सबूत नहीं था। डेओ ने कहता है कि अगर तुम मेरे घर की तलाशी लेना चाहते हो तो ले सकते हो। जोए घर की तलाशी लेने लगते हैं। वहीं बेरी लगातार उस सेल से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा होता है। तभी मालिश भी वहाँ जाती है। वो बेरी से कहती है कि तुम यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते, चाहे तुम कितने भी फास्ट क्यों ना हो। बेरी उसे कहता है कि तुम मेरे बारे में सब कुछ जानती हो, लेकिन तुम्हें डेओ के बुरे कामों में उसका साथ नहीं देना चाहिए। तो मालिश उसे कहती है कि मैं उसकी वाइफ हूँ, इसीलिए मैं हमेशा उसका साथ दूंगी। ये कहकर वहाँ से चली जाती है। वही हमें दिखाया जाता है कि सिस्को सैटेलाइट से बेरी की स्पीड फोर्स और केलिन के क्रायोकाइनेटिक सिग्नेचर का पता लगाने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन उसे कुछ पता नहीं चलता क्योंकि सैटेलाइट दो सिग्नल सर्च करने की वजह से ठीक से काम नहीं कर रही थी। तभी हैरी भी वहाँ जाता है जो आयरिस को बताता है कि मैंने और जोए ने डेओ के घर की पूरी तरीके से तलाशी ली, लेकिन हमें वहाँ कुछ नहीं मिला। हैरी आयरिस से कहता है कि तुम हमारी टीम लीडर हो, इसीलिए तुम्हें सही से फैसला लेना होगा कि हमें बेरी और केलिन में से किसे ढूंढना है, क्योंकि हम दोनों को साथ में नहीं ढूंढ सकते।
लेकिन आयरिस को कुछ समझ नहीं आता कि वो अपने प्यार और दोस्त में से किसे पहले बचाएगी। हैरी उसे कहता है कि तुम्हें किसी एक को चुनना ही होगा, वरना हम दोनों खो देंगे। आयरिस सिस्को और राल्फ के पास जाती है और उन्हें बताती है कि मैंने फैसला कर लिया है कि हम पहले केलिन को बचाएंगे, क्योंकि बेरी के पास खुद को बचाने की पावर है, लेकिन अभी केलिन डेम्पर कप की वजह से पावरलेस है। वहीं केलिन अब अनुमेट के कहने पर डोमिनिकी की सर्जरी करके वो मेटल पीस निकालने लगती है और वो सक्सेसफुली वो मेटल पीस निकाल देती है, लेकिन तभी डोमिनिकी की हार्ट बीट बंद हो जाती है। अनुमेट इससे काफी परेशान हो जाती है, लेकिन ये सब केलिन और डोमिनिकी का प्लान था और वो अनुमेट और उसके साथियों को बेहोश कर देते हैं। वहीं आयरिस को भी सैटेलाइट से केलिन की लोकेशन के बारे में पता चल जाता है कि वह अलेक्जेंडर हॉस्पिटल में है, इसीलिए सिस्को और राल्फ वहां जाने के लिए निकल जाते हैं। वहीं डोमिनिकी और केलिन भागते हुए बाहर आते हैं, लेकिन तभी अनुमेट भी उन्हें मारने के लिए बाहर आ जाती है और उन पर हमला कर देती है, मगर तभी राल्फ आकर अपनी इलास्टिक बॉडी से उसे बचा लेता है और सिस्को उस पर हमला करके उसे दूर गिरा देता है। फिर वो सब ब्रिज की मदद से वहाँ से निकल जाते हैं। वहीं डेवो जब सेल में बेरी को देखने आता है तो ये देखकर हैरान होता है कि बेरी वहाँ नहीं है, इसीलिए वो हैरान होकर सेल को खोल देता है। तभी बेरी विजिबल होकर सेल से बाहर निकल जाता है। डेवो समझ जाता है कि उसने आइस प्रोसेस से ज्यादा तेजी से अपनी बॉडी को वाइब्रेट किया है, जिससे उसे देख नहीं पाया। बेरी उसे कहता है कि तुम्हारा दिमाग तेज हो सकता है, लेकिन तुम्हारा शरीर अभी भी एक इंसान ही है। यह कहकर वो डेवो पर हमला करने लगता है, लेकिन डेवो अपनी होवर चेयर की मदद से बेरी को टेलीपोर्ट करके सिटी के ऊपर उड़ने लगता है और बेरी को बहुत मारता है। बेरी किसी तरीके से उसके टेंटिकल से ही उसकी होवर चेयर को क्रैश कर देता है, जिससे वो दोनों नीचे पानी में गिरने लगते हैं। लेकिन बेरी सिस्को के फ्लोटेशन मोड की वजह से गुब्बारे की तरह फूलकर बच जाता है और उसे कोई चोट नहीं लगती, लेकिन डेवो पानी में गिर जाता है। वहीं स्टारले में आयरिस काफी परेशान होती है। तभी बेरी वहां पहुंच जाता है। आयरिस उसे सेफ देखकर बहुत खुश होती है। फिर हम देखते हैं कि बेरी की टीम इस बात को लेकर डिस्कस कर रही होती है कि क्या डेवो पानी में गिरने से मर गया या फिर अभी भी जिंदा है। बेरी सभी से कहता है कि मुझे लगता है कि डेवो मेरी पावर्स को हासिल करना चाहता है। जॉय सभी से कहते हैं कि हमें क्रिसमस मनाना चाहिए। फिर वो क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए जॉय के घर पर जाते हैं। वो देखते हैं कि राल्फ ने घर को पूरी तरीके से सजा दिया था, जिससे वो खुश होते हैं। तभी वहाँ डोमिनिकी भी आ जाता है। केलिन सभी को बताती है कि डोमिनिकी किसी का भी दिमाग पढ़ सकता है। तभी वहाँ बेरी के फोन पर मैसेज आता है कि उसके घर का लॉक ऑफ हो गया है, इसीलिए बेरी घर पर चेक करने के लिए जाता है और कुछ ही देर में लॉक ठीक कर देता है। तभी बेरी को डोमिनिकी का कॉल आता है और उसे बताता है कि मैं डेओ हूँ और मुझे पुनर्जन्म की आवश्यकता थी। इससे बेरी हैरान होता है और उसे पूरी बात बताता है कि डोमिनिकी को तुम्हारी टीम ने बचा लिया था, लेकिन जब वो वापस घर लौट रहा था तो अनुमेट ने उसे फिर से पकड़ लिया, क्योंकि मैंने ही उसे डोमिनिकी के पीछे लगाया था, जिसके बदले में मैंने उसे बहुत से पैसे दिए, क्योंकि डोमिनिकी ही मेरे द्वारा बस मेटा में बनाया गया ऐसा मेटा ह्यूमन था जिसके साथ मैं अपने शरीर को बदल सकता हूँ और मैंने अपने हॉर्स चेयर की मदद से खुद को डोमिनिकी के अंदर ट्रांसफर कर दिया क्योंकि मैं मर रहा था और मुझे पुनर्जन्म की सख्त जरूरत थी। इसीलिए मैंने तीन महीने पहले से ही तुम्हें वापस से स्ट्रीट फोर से वापस लाने का प्लान बनाया ताकि मैं रिबॉर्न हो सकूं। बेरी उसे कहता है कि क्या तुम मेरी फैमिली को नुकसान पहुंचाना चाहते हो? तो डेओ से कहता है कि मुझे तुम्हारी फैमिली में कोई दिलचस्पी नहीं है क्योंकि जब तुम अपनों से दूर हो जाओगे तो तुम्हें याद करने वाला भी तो कोई रहना चाहिए। बेरी उसकी बात समझ नहीं पाता। डेओ कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए गिफ्ट छोड़ा है। बेरी अपने घर में देखता है कि वहाँ क्लिफर्ड डेओ की लाश पड़ी होती है जिसे उसी चाकू से मारा गया था जो बेरी को गिफ्ट में मिला था। तभी वहाँ कैप्टन भी अपने ऑफिसर के साथ आ जाते हैं। उन्हें लगता है कि बेरी ने ही डेओ को मारा है और वो बेरी को अरेस्ट कर लेते हैं और इसी प्रकार बेरी डेओ के जाल में फंस जाता है। फिर अब हमें दिखाया जाता है कि बेरी जेल में कैप्टन को बयान देता है कि वो बेकसूर है, मगर उसे सुनवाई के लिए हाउस अरेस्ट कर लिया जाता है, यानी कि उसे सुनवाई तक अपने घर पर ही रहना होगा। लेकिन सिस्को के जीपीएस डिवाइस को हैक करने की वजह से बेरी स्टार लैब आ गया था, जहां उसने सभी को डेओ के बारे में बताया कि वो अब डोमिनिकी की बॉडी में है, जिससे वो समझ जाते हैं कि डेओ जरूर कुछ बड़ा प्लान कर रहा होगा। सिस्को बेरी और बाकी सभी को बताता है कि जब तुम स्ट्रीट फोर से बाहर आए थे तब तुम अजीब बातें कर रहे थे कि तुम निर्दोष हो, लेकिन बेरी को कुछ याद नहीं होता। केलिन बेरी को बताती है कि तुम्हारा केस सेसिल लड़ेगी और उसने अपने काम से छुट्टी ले ली है। सिस्को भी बेरी को कहता है कि भले ही तुम्हें गुनहगार घोषित कर दिया गया हो, लेकिन कोई जेल तुम्हें कैद में नहीं रख सकती। बेरी उन सभी से कहता है कि मैं भगोड़ा नहीं हूँ, अगर मुझे दोषी करार दिया गया तो मुझे जेल जाना होगा। जोयो से कहते हैं कि हम ऐसा नहीं होने देंगे और राल्फ के साथ डेओ के खिलाफ सबूत ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। आयरिस बेरी से कहती है कि मुझे नहीं पता था कि हमारी शादी का पहला साल इतना मुश्किल होगा। बेरी उसे कहता है कि हम बहुत मुश्किल वक्त से गुजरे हैं, ये वक्त भी निकल जाएगा क्योंकि हम फ्लैश हैं। वही हमें डेवो को उसके अड्डे पर दिखाया जाता है जिसे मालिश अभी भी अपना नहीं पा रही थी क्योंकि डेवो का शरीर बदल गया था। डेवो से कहता है कि मैं अंदर से अभी भी डेवो हूँ और मैं तुम्हारे बिना कुछ नहीं। मालिश भी उसके अंदर जाकर उसे अपना लेती है। वही हमें दिखाया जाता है कि अगले दिन कोर्ट में बेरी की सुनवाई होती है तो सारे सबूत बेरी के खिलाफ होते हैं कि उसने ही डेवो को मारा है। डेवो के शरीर पर बेरी के फिंगरप्रिंट और डीएनए मौजूद था क्योंकि डेवो और बेरी की जब लड़ाई हुई थी तो बेरी के फिंगरप्रिंट और डीएनए डेवो की बॉडी पर चले गए थे और यही डेवो का प्लान था, इसीलिए डेवो ने उसे किडनैप किया। डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी एंटोन जज जूरी में बैठे मेंबर से कहते हैं कि बेरी ने अपने पुलिस होने का गलत फायदा उठाया और उसने डेवो की हत्या की। सेसिल इस पर ऑब्जेक्शन उठाती है और वह साबित करने के लिए कि बेरी एक अच्छा इंसान है कैप्टन सिंह को कटघरे में बुलाती है और उनसे पूछती है कि पाँच साल पहले जब बेरी सीएसआई की जॉब के लिए इंटरव्यू देने आया तो आपने बेरी को ही क्यों सिलेक्ट किया। कैप्टन बताते हैं कि बेरी जवान था, मगर उसकी सोच बाकियों के मुकाबले बहुत अलग थी, क्योंकि वो मुजरिमों को पकड़ना नहीं चाहता था, बल्कि उसने कहा कि वो उन पीड़ितों की मदद करना चाहता है जिन्हें लोग परेशान करते हैं। इसीलिए मुझे लगा कि बेरी एक अच्छा इंसान है और मैंने उसे सेलेक्ट किया। मगर इस बात के जवाब में एंटोन उन सभी से कहता है कि अगर बेरी वास्तव में ही लोगों की मदद करना चाहता था तो साल के बीच में छह महीने बिना बताए कहाँ गायब हो गया था और उसने साल में लगभग बहत्तर बार छुट्टियां ली है। बेरी उन्हें नहीं बता सकता था कि वो स्पीड फोर्स में था, क्योंकि इससे उसकी सच्चाई सबके सामने आ जाएगी कि वो फ्लैश है। इसीलिए एंटोन सभी से कहता है कि बेरी उन छुट्टियों में अपनी अलग ही एक लाइफ जीता था। इससे साबित होता है कि उसे सिर्फ अपनी ही परवाह है। वहीं फिर हमें नील बोरमन नाम के एक मेटा ह्यूमन को दिखाया जाता है जो एक रेडियो एक्टिव कंपनी में काम करता था। वो आज बैंक में अपना सेविंग अकाउंट खुलवाने आया था, मगर उसकी मेटा पावर की वजह से वहाँ के सभी लोग बेहोश हो जाते हैं। सिस्को और जोए जब वहाँ इन्वेस्टिगेशन करने आते हैं तो सिस्को को अपने डिवाइस की मदद से पता चल जाता है कि वहाँ चारों तरफ डार्क मैटर मौजूद है, जिससे वो समझ जाते हैं कि जरूर यहाँ कोई मेटा ह्यूमन आया होगा और उस मेटा ह्यूमन के बारे में पता लगाने के लिए स्टार लैब की तरफ निकल जाता है। वहीं कोर्ट में ब्रेक के वक्त सेसिल बेरी से बात करती है और उसे बताती है कि सभी सबूत तुम्हारे खिलाफ हैं, इसीलिए तुम्हारे बचने का सिर्फ एक ही तरीका है कि तुम सभी को बता दो कि तुम फ्लैश हो, जिससे लोग तुम्हारी बातों पर विश्वास करेंगे। बेरी को कुछ समझ नहीं आता। वहीं दूसरी तरफ स्टार लैब में सिस्को और हैरी जब बैंक की फुटेज चेक करते हैं तो उनमें उन्हें कुछ नजर नहीं आता। तभी वहाँ केलिन भी आ जाती है और उन दोनों को बताती है कि मेरे पास उन सभी लोगों के मेडिकल रिपोर्ट है जो बैंक में बेहोश हुए थे और मुझे पता चला कि उनके बेहोश होने की वजह रेडिएशन पॉइजनिंग थी। हैरी समझ जाता है कि रेडिएशन की वजह से ही सारे कैमरे खराब हुए होंगे, इसीलिए हमें जल्दी उस आदमी को ढूंढना होगा इससे पहले कि वो अपने जहर से पूरे शहर को बर्बाद कर दे। और ये मेटा ह्यूमन एक न्यूक्लियर बॉम्ब की तरह है, इसीलिए अब सिस्को उसे ट्रैक करने के काम पर लग जाता है। वहीं हमें राल्फ और जोए को दिखाया जाता है जो मालिश के खिलाफ सबूत ढूंढने के लिए उसके पीछे होते हैं और जब मालिश डोमिनिकी यानी कि डेओ से मिलती है तो राल्फ उसका फोटो क्लिक कर लेता है और जब मालिश का कोर्ट में बयान लिया जाता है तो वो सभी से कहती है कि बेरी कब से मेरे और मेरे हस्बैंड के पीछे था। तभी वहाँ राल्फ और जोए आकर सेसिल को अपने क्लिक किए हुए फोटोग्राफ्स दे देते हैं। सेसिल उन फोटो को जज और जूरी में बैठे लोगों को दिखाती है और कहती है कि मालिश और डेओ का रिश्ता सही नहीं चल रहा था, इसीलिए उनने खुद डेओ को मार दिया और उसका इल्जाम बेरी पर लगाया। मालिश उसे बताती है कि ऐसा नहीं है और वो डोमिनिकी के बारे में सभी को अपनी बनाई हुई एक झूठी कहानी सुनाती है कि कुछ महीनों पहले मैं और डेओ डोमिनिकी से एक चैरिटी समारोह में मिले थे और मैं डोमिनिकी को पसंद करने लगी थी, मगर डेओ को इससे कोई एतराज नहीं था, बल्कि वो खुश थे कि मुझे बात करने के लिए कोई मिल गया है, क्योंकि हमेशा यही चाहते थे कि मैं खुश रहूं। जूरी में बैठे सभी लोगों को मालिश की झूठी बातों की वजह से ऐसा ही लगता है कि वो सच बोल रही है। सेसिल के पास अब कोई रास्ता नहीं होता और वो बेरी से कहती है कि तुम्हें सभी को बताना होगा कि तुम फ्लैश हो, मगर बेरी इसके लिए तैयार नहीं होता। तो आयरिस सभी को बताने लगती है कि मेरे हस्बैंड फ्लैश है, मगर तभी बेरी अपनी सुपर स्पीड से उसे रोक लेता है। आयरिस को कुछ समझ नहीं आता कि उनके साथ क्या हो रहा है। बेरी उसे बताता है कि हम समय में इतनी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं जैसे समय थमसा गया हो, और आयरिस को बताता है कि तुम मेरी सच्चाई किसी को नहीं बताओगी, क्योंकि सभी को पता चला कि मैं फ्लैश हूँ तो हमारे पूरे परिवार पर खतरा काफी बढ़ जाएगा, इसीलिए हम उन्हें खो सकते हैं। इससे आयरिस भी बेरी की बात मान जाती है और बेरी अपनी जगह पर वापस आकर बैठ जाता है, जिससे टाइम वापस नॉर्मल हो जाता है। जज आयरिस से पूछते हैं कि तुम क्या कहना चाहती थी। आयरिस उन्हें बताती है कि मेरे पति निर्दोष है। वहीं हमें जो को दिखाया जाता है जो राल्फ को मालिश के घर पर बुलाते हैं और उसे अपनी पावर से गेट खोलने को कहते हैं ताकि वो मालिश के खिलाफ सबूत उसके घर में रख सके कि उसने डेओ को मारा है। मगर राल्फ उन्हें समझाता है कि ऐसा करना ठीक नहीं होगा, क्योंकि सालों पहले मैंने भी यही गलती की थी। जो है भी उसकी बात समझ जाते हैं और वो मालिश के घर में नहीं जाते। वहीं हमें नील बोरमन को दिखाया जाता है जो जब सिटी में पहुंचता है तो उसकी रेडियो एक्टिव पावर की वजह से सभी लोग बेहोश होने लगते हैं, जिससे स्टार लैब में भी केलिन को पता चल जाता है कि नील बोरमन शहर में मौजूद है। हैरी उन्हें बताता है कि उसके रेडिएशन सिग्नेचर 3000 रेट्स तक है, अगर ये 10,000 तक पहुंच गए तो हिरोशिमा की तरह ही ये पूरा शहर बर्बाद हो जाएगा, इसीलिए हमें इसे रोकना होगा। और वो बेरी के पास भी मेटा ह्यूमन अलर्ट भेज देते हैं, इसीलिए बेरी को कोर्ट के फैसले के बीच में ही वहाँ से जाना पड़ता है। वहीं नील को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। तभी वहाँ पुलिस भी आ जाती है। नील सभी को कहता है कि मैं किसी को नुकसान पहुँचाना नहीं चाहता। तभी वहाँ फ्लैश आ जाता है जो सभी पुलिस ऑफिसर को वहाँ से दूर ले जाता है ताकि उनकी जान बच सके। बेरी की भी रेडियो एक्टिविटी की वजह से हालत खराब होने लगती है। सिस्को और किलर फ्रॉस्ट भी बेरी की मदद करने के लिए वहाँ पहुँच जाते हैं और किलर फ्रॉस्ट नील को बर्फ में जमा देती है, मगर वो उसके ब्लड वार की वजह से बेहोश हो जाती है। बेरी को भी एक आइडिया आता है कि अगर वो नील के चारों तरफ वैक्यूम पैदा कर दे तो वो नील की पावर खत्म कर सकता है और उसके चारों तरफ तेजी से दौड़ने लगता है, जिससे बेरी को बहुत दर्द होता है, लेकिन वो अपनी सिटी को बचाने के लिए लगातार दौड़ता रहता है, जिससे नील की बॉडी से सारी रेडियो एक्टिविटी एनर्जी बाहर निकलने लगती है, मगर वो दस हजार रेट्स तक पहुंच चुकी थी, इसीलिए सिस्को ब्रिज से उस सारी एनर्जी को डेड अर्थ 15 पर भेज देता है, क्योंकि वहाँ सब कुछ तबाह था। इससे सिस्को और बेरी खुश होते हैं कि उन्होंने सिटी को बचा लिया। वहीं दूसरी ओर कोर्ट में जूरी में मौजूद सभी लोग अपनी तरफ से बेरी का फैसला सुनाते हैं कि बेरी को दोषी पाया गया है, इसीलिए कल बेरी को सजा होगी।
स्टार लैब में भी सभी ये न्यूज़ देख लेते हैं, जिससे वो काफी दुखी होते हैं। अगले दिन बेरी जब कोर्ट में जाता है तो उसे वहाँ डोमिनिकी यानी डेओ नजर आता है, इसीलिए उसे बात करने जाता है। डेओ से कहता है कि मैंने पहले सोच रखा था कि तुम दुनिया को सच नहीं बताओगे कि तुम फ्लैश हो। बेरी उसे कहता है कि तुम ये सब क्यों कर रहे हो। डेओ उसे कुछ नहीं बताता और कहता है कि मैंने सिर्फ डोमिनिकी से उसकी बॉडी नहीं ली बल्कि उसकी एबिलिटी भी छीन ली, जिससे मैं अब किसी का भी दिमाग पढ़ सकता हूँ। बेरी उसे कहता है कि मैं तुम्हें रोकने का कोई ना कोई तरीका जरूर निकाल लूंगा। डेओ वहाँ से मालिश के साथ निकल जाता है और अब जज सभी गांवों को देखते हुए बेरी को उम्र कैद की सजा सुनाते हैं, यानी कि बेरी को अब अपनी पूरी जिंदगी जेल में गुजारनी होगी, जिससे आयरिस और बाकी सभी काफी दुखी होते हैं। वहीं दूसरी तरफ कैप्टन फ्लैश के पूरी सिटी को बचाने के लिए फ्लैश को एक वीरता पुरस्कार प्रदान करते हैं और अब बेरी को आयरन हाइट जेल में डाल दिया जाता है, जहां बेरी को उसी सेल में रखा गया था जहां उसके डैड हेनरी एलन थे, क्योंकि वहां बेरी को हेनरी एलन वासियल लिखा हुआ नजर आता है जो उसके डैड ने लिखा होगा। फिर अब हमें दिखाया जाता है कि बेरी जेल में बैठा हुआ काफी परेशान होता है, क्योंकि सभी कैदी जेल में तोड़फोड़ करने लग गए थे और वो पुलिस ऑफिसर को मार रहे थे। बेरी ये बर्दाश्त नहीं कर पाता और अपनी पावर से सभी गुंडों को वापस से अपने अपने सेल में डाल देता है। बेरी को अब जेल में सात दिन हो गए थे, जिसे वो वॉल पर मार्क करके नोट कर रहा था। वहीं हमें जोए को दिखाया जाता है जो एक चोर से बात कर रहे होते हैं, क्योंकि उसने ज्वेलरी शॉप में चोरी करने के बाद तीन लोगों को होस्टेज बना लिया था और वो उन्हें बम से उड़ाने की धमकी दे रहा था। जोए उसे ऐसा करने के लिए मना करते हैं तो चोर उन्हें कहता है कि मैं इन्हें छोड़ दूंगा, लेकिन तुम्हें मेरी मांगे पूरी करनी होगी और उन्हें प्राइवेट प्लेन का इंतजाम करने को कहता है। जोए उसे अपनी बातों में फंसाने लगते हैं, जिससे मौका पाकर राल्फ एक एक करके उन तीनों होस्टेज बनाए लोगों को वहाँ से बाहर निकाल लेता है और खुद उस चोर के सामने आ जाता है और उसे बम छीन लेता है। वो चोर बम को ब्लास्ट कर देता है, लेकिन राल्फ अपनी इलास्टिक बॉडी की वजह से उस बम के धमाके को अपने शरीर में ले लेता है। ये देखकर वो चोर बेहोश हो जाता है। अब न्यूज में हर जगह राल्फ की चर्चा होती है कि उन्हें बचाने वाला नया सुपर हीरो आ गया है, जिसका नाम स्टेची मैन रखते हैं, लेकिन राल्फ को ये नाम पसंद नहीं होता। आयरिस राल्फ से कहती है कि तुम्हें अपनी जान जोखिम में नहीं डालनी चाहिए थी, तुमने खतरा मोल लिया। तो राल्फ उसे कहता है कि मुझे कुछ नहीं हो सकता, मेरी बॉडी पॉलीमराइज्ड है। आयरिस उसे समझाती है कि तुम्हें सतर्क रहना होगा। फिर उन्हें बताती है कि मेरे डैड और सेसिल डेओ के खिलाफ सबूत ढूंढ रहे हैं ताकि हम बेरी की बेगुनाही साबित कर सके। केलिन आयरिस से कहती है कि तुम चिंता मत करो, हम कुछ भी करके बेरी को बाहर निकालने का कोई ना कोई तरीका जरूर निकाल लेंगे। फिर आयरिस बेरी से जेल में मिलने जाती है, क्योंकि हर दिन डेढ़ बजे वो अपने परिवार से मिल सकते थे, लेकिन कैदियों को किसी को छूने की अनुमति नहीं होती। बेरी आयरिस को देखकर बहुत खुश होता है। आयरिस बेरी को बताती है कि हम चौबीसों घंटे डेव पर नजर रख रहे हैं ताकि जब भी वो गलती करे तो हम उसे पकड़ लें, जिससे हम तुम्हें बाहर निकाल लेंगे। बेरी उससे राल्फ के बारे में पूछता है। आयरिस उसे बताती है कि राल्फ थोड़ा अहंकारी हो गया है और उसे लगता है कि कोई उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। बेरी उसे कहता है कि शुरुआत में मैं भी ऐसा ही था, लेकिन धीरे धीरे उसे सब कुछ समझ आ जाएगा। तभी टाइम ओवर हो जाता है। वहीं हमें जेल में एक्सल वॉल्कर यानी ट्रिक्सर के बेटे को दिखाया जाता है, जिसकी हालत काफी ज्यादा खराब होती है। इसीलिए ऑफिसर उसे नर्स के पास लेकर आता है, लेकिन वो नर्स उस ऑफिसर पर हमला करके उसे बेहोश कर देती है, क्योंकि वो नर्स और कोई नहीं बल्कि एक्सल की माँ जोई होती है, जो उसे आजाद करवाने आई थी। एक्सल अपनी माँ से मिलकर खुश होता है। फिर हमें दिखाया जाता है कि अगले दिन जो है जब इन्वेस्टिगेशन करने के लिए जेल में आते हैं, जहाँ ग्रेगरी से मिलते हैं, जो आयरन हाइट जेल का वार्डन था। ग्रेगरी उन्हें बताता है कि हमने जिस नई नर्स को काम पर रखा उसने एक्सल की मदद से गार्ड को बेहोश किया और एक्सल को जेल से छुड़वा कर ले गई। जोए को वहाँ बेरी भी नजर आता है जो सफाई कर रहा होता है। जोए बेरी के पास जाते हैं। बेरी उन्हें देखकर खुश होता है और उन्हें कहता है कि मैं भी आपकी इस केस में मदद कर सकता हूँ और क्या सिस्को ने यहाँ के कैमरों को बाईपास करने का कोई तरीका निकाला है। तो जोए उसे कहते हैं कि एक्सल सिर्फ एक बच्चा है, हम उसे संभाल लेंगे और तुम्हें अभी यही रहना होगा। फिर ग्रेगरी उन्हें उस नर्स की फाइल देता है। जोए उसे लेकर स्टारलैब पहुंच जाते हैं, जहां उन्हें उस नर्स के बारे में पता चलता है कि उसका नाम जोय क्लार्क है, जो जेम्स जैसी यानी ट्रिस्टर की गर्लफ्रेंड थी और वो भी पहले गलत काम किया करती थी। केलिन देखती है कि जोय केमिस्ट्री की मास्टर रह चुकी है। जोय उसके बारे में और ज्यादा इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए वहाँ से चले जाते हैं। वहीं हमें जोय को दिखाया जाता है जो अपने बेटे एक्सल को एक बंद पड़े पुराने क्लास टॉयज फैक्ट्री में ले जाती है। वहाँ एक्सल देखता है कि टीवी में उसकी न्यूज दिखाई जा रही है कि वो जेल से भाग गया। एक्सल ये देखकर बहुत खुश होता है तो जोय उसे कहती है कि ये ठीक नहीं है, पुलिस तुम्हारी तलाश कर रही है, जैसे ही रात होगी हम सेंट्रल सिटी से बाहर चले जाएंगे और इस क्रिमिनल लाइफ से फ्री होकर एक अच्छी जिंदगी जिएंगे। एक्सल उन्हें कहता है कि डेड का क्या होगा, मैं उनकी तरह बनना चाहता हूँ। जोय उसे बताती है कि तुम्हारे डैड ने मुझे पहले ही छोड़ दिया था और मैं कभी नहीं चाहती थी कि तुम अपने डैड की तरह बनो। एक्सल उन्हें कहता है कि अब बहुत देर हो चुकी है, मैं उनकी तरह अब एक क्रिमिनल बन चुका हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं ऐसा काम करूँ जिससे डैड को मुझ पर गर्व हो। तभी वो न्यूज में शहर के न्यू हीरो राल्फ को देखता है, जिससे वो डिसाइड करता है कि वो उसे खत्म कर देगा और अपने डैड को साबित करेगा कि उनसे भी बड़ा चालबाज है। वहीं जेल में बेरी वर्कआउट कर रहा होता है, तभी उसे कुछ गुंडे परेशान करके मारने की कोशिश करते हैं, मगर तभी डेव नाम का आदमी आकर बेरी को बचा लेता है। वो गुंडे उन पर हमला करते हैं, लेकिन डेव सभी को मारकर वहाँ से भगा देते हैं। बेरी उन्हें thanks कहता है। वहीं स्टारलैब में सभी को एक्सल का वीडियो दिखाई देने लगता है क्योंकि उसने सिटी के ब्रॉडकास्ट सिग्नल को हैक कर लिया था। सिस्को उसकी लोकेशन पता लगाने लग जाता है। तभी राल्फ भी वहाँ जाता है। वो देखते हैं कि एक्सल अपने गैजेट बाउंसी बॉम्ब की मदद से एक कार को ब्लास्ट कर देता है और वो राल्फ को चुनौती देता है कि अगर तुम यहाँ नहीं आए तो मैं शहर में हर जगह तबाही मचा दूंगा। राल्फ को इससे गुस्सा आ जाता है और उसे कहता है कि मैं इसे सबक सिखा कर रहूंगा। आयरिस राल्फ से कहती है कि एक्सल बहुत खतरनाक है, इसीलिए तुम्हें सावधानी से काम लेना होगा। राल्फ उसे कहता है कि मैं उसे संभाल लूंगा, वो सिर्फ एक मामूली सा जोकर है। और वो सिस्को की मदद से उस तक पहुंच जाता है। एक्सल उस पर अपनी बॉल फेंकता है, लेकिन राल्फ की इलास्टिक बॉडी की वजह से उसे कुछ नहीं होता। राल्फ उस पर निंजा स्पाइक से भी हमला करता है, लेकिन फिर भी राल्फ को कुछ नहीं होता। तो अपनी स्पेशल हार्टी स्कर्टी गन को बाहर निकालता है। राल्फ को लगता है कि उसे कुछ नहीं होगा, इसीलिए वो आगे से नहीं हटता। मगर उस गन में एक खास एसिड था जो राल्फ के घुटने पर लगते ही उसे जलाने लगता है, जिससे राल्फ को बहुत दर्द होता है। स्टार लैब में भी सभी को इस बारे में पता चल जाता है, इसीलिए सिस्को राल्फ को बचाकर वहाँ से ले जाता है। राल्फ को बहुत दर्द हो रहा था। केलिन सभी को बताती है कि एक्सेल ने कोई खास एसिड बनाया होगा जिसका पीएच 50 से भी ज्यादा हो, इसीलिए इसने राल्फ की बॉडी को भी जला दिया। सिस्को कहता है कि अगर राल्फ की जगह कोई आम इंसान होता तो वो पूरी तरह से पिघल जाता। राल्फ हैरी से कहता है कि तुमने तो कहा था कि मेरी बॉडी पॉलीमराइज्ड है, मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। हैरी उसे कहता है कि जिस एसिड से तुम पर हमला किया गया वो एसिड अभी तक किसी ने नहीं बनाया, इसीलिए मैं उन चीजों के लिए जिम्मेदार नहीं हो सकता जिनको मैंने देखा ही ना हो। वहीं हमें बेरी को दिखाया जाता है जो डेव के पास जाकर उनसे पूछता है कि आपने मेरी मदद क्यों की और उन्हें बिग सर नाम से बुलाता है। डेव उसे बताते हैं कि तुम्हारे डैड ने मेरी मदद की थी। यह कहकर वहाँ से चले जाते हैं। वहीं एक्सेल अपनी मॉम के पास जाता है जो वही खास एसिड बना रही होती है। एक्सेल अपनी माँ से कहता है कि स्टेची मैन अभी भी जिंदा है और पापा को जब ये पता चलेगा तो यही समझेंगे कि मैं किसी काम का नहीं हूँ। जॉय उसे कहती है कि तुम अपने डैड से बेहतर हो और अब से मैं भी तुम्हारी मदद करूंगी। एक्सेल इससे खुश होता है। दूसरी तरफ स्टार लैब में सिस्को एक्सेल को ट्रैक करने में लगा हुआ था। जॉय भी वहाँ जाते हैं। तभी एक्सेल फिर से ब्रॉडकास्ट सिग्नल को हैक करके लाइव आ जाता है और उन सभी से कहता है कि मैं अपनी मॉम के साथ एक बहुत ही खतरनाक शो करने वाला हूँ जिसमें हम एक एक करके लोगों को एसिड शावर के नीचे बिठाएंगे और वो एक टेडी बियर पर इसका टेस्ट करके दिखाते हैं जिससे वो टेडी एसिड की वजह से पूरी तरीके से खत्म हो जाता है। इससे वो सभी काफी डर जाते हैं। जॉय उन्हें कहती है कि स्टेजी मैन के पास एक घंटे का वक्त है, अगर वो इतने टाइम में यहाँ आ गया तो इन बेगुनाहों की जान बच जाएगी, वरना ये दोनों एसिड से मारे जाएंगे। सिस्को को उनकी लोकेशन के बारे में पता चल जाता है कि वो क्लास टॉयज में है। आयरिस से पूछती है कि क्या तुमने टिस्टर के एसिड का कोई सॉल्वेंट ढूंढा है ताकि हम उससे बेअसर कर सके।
हैरी उसे कहता है कि मैं उस पर काम कर रहा हूँ, लेकिन उसे बनाना बहुत मुश्किल है। फिर और राल्फ से कहती है कि हमने तुम्हारे लिए नया सूट बनाया है, इसीलिए तुम्हें तैयार हो जाना चाहिए। और सिस्को उसे उसका नया सूट देता है जो बिल्कुल पॉकेट साइज का था, ताकि उसे साथ रखने में कोई परेशानी ना हो। राल्फ उन्हें कहता है कि अगर ये सूट मुझे एसिड से नहीं बचा सका तो ये मेरे किसी काम का नहीं है। केलिन उसे कहती है कि लोगों को तुम्हारी जरूरत है। राल्फ उसे बताता है कि मैं सुपर हीरो इसीलिए नहीं बना था ताकि मैं एसिड से मर जाऊं, और अगर मेरी खुद की जान खतरे में है तो मैं लोगों को नहीं बचा सकता। ये कहकर वहाँ से निकल जाता है। वो आयरन हाइट्स में बेरी के पास पहुँच जाता है और उसे कहता है कि लोगों को तुम्हारी जरूरत है, तुम्हें उन्हें बचाने जाना चाहिए। बेरी उसे कहता है कि यहाँ हर जगह कैमरे लगे हुए हैं, मैं यहाँ से नहीं निकल सकता। राल्फ उसे बताता है कि तुम्हारे लिए एक मिनट कई घंटों के बराबर है और तुम फुल स्पीड में राल्फ को रोककर थोड़ी देर में वापस आ जाओगे। तो बेरी उसे कहता है कि तुमने पहले भी लोगों की मदद की है तो तुम इस बार भी लोगों की मदद क्यों नहीं करते। तो राल्फ उसे अपने घुटने की चोट दिखाता हुआ बताता है कि एक्सेल ने एक ऐसा एसिड बनाया है जो मुझे मार सकता है, इसीलिए मैं डर रहा हूँ कि अगर मैं उसे रोकने गया तो वो मुझे मार देगा। बेरी उसे समझाता है कि हमारी सुपर हीरो जॉब हमें अजय महसूस करवाती है, लेकिन समय समय पर हमारे टेस्ट का टाइम आता है जब हमें अपनी जान खतरे में डालकर लोगों को बचाना होगा। राल्फ ने उसे कहा कि मैं तुम्हारी तरह निडर नहीं हूँ। बेरी उसे कहता है कि मैं भी निडर नहीं हूँ। हर दिन इस जेल में मुझे डर सताता रहता है कि मैं लोगों को बचाने के लिए कुछ नहीं कर पा रहा हूँ और अभी सिर्फ मैं एक आदमी बन चुका हूँ। इसीलिए मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि तुम्हारे पास लोगों को बचाने का मौका है और अगर तुमने उन लोगों की जान नहीं बचाई तो जीवन भर तुम्हें इस बात का पछतावा होगा। राल्फ भी उसकी बात समझ जाता है। वहीं स्टारलैब में हैरी आयरिस को बताता है कि मैंने उस टिस्टा एसिड को बेअसर करने का तरीका ढूंढ लिया है और वो सिस्को और केलिन को हमला करने के लिए तैयार रहने को कहता है, मगर केलिन किलर फ्रॉस्ट नहीं बन रही थी, इसीलिए वो जोर से लेक्सी लारोस चिल्लाते हैं, जिससे केलिन किलर फ्रॉस्ट बन जाती है। सिस्को ने बताता है कि लेक्सी लारोस केलिन की क्लासमेट थी जो उसे बहुत बुली किया करती थी और अब वो तीनों वहाँ से निकल जाते हैं। सिस्को और किलर फ्रॉस्ट उस स्टेज पर पहुँचते हैं जहाँ एक्सेल और उसकी मोम ने दो लोगों को बंदी बनाया हुआ था, इसीलिए वो दोनों उन्हें छुड़ाने जाते हैं, मगर ये सब एक्सेल का एक ट्रैप था और उन दोनों को डैम्पर कप्स पहना देते हैं ताकि उनके पावर काम न करे। सिस्को हेल्प चिल्लाता है। आयरिस इस बारे में हैरी को बताती है और वो खुद वहाँ जाने के लिए निकलने लगती है, मगर तभी राल्फ वहाँ जाता है और उसे कहता है कि मैं उन्हें बचाने जाऊंगा। आयरिस इससे खुश होती है और उसे उसका नया सूट देती है। वहीं जेल में बेरी डेव के पास आ जाता है और उससे पूछता है कि मेरे डैड ने तुम्हारी क्या मदद की थी। तो डेव उसे बताता है कि कई महीनों पहले मेरे पेट में दर्द शुरू हुआ था और मेरा अपेंडिक्स फटने वाला था। जेल के डॉक्टर भी उस समय हॉस्पिटल में नहीं थे क्योंकि रात हो चुकी थी, लेकिन तुम्हारे डैड हेनरी ने वार्डन को सर्जरी करने के लिए मना लिया। फिर तुम्हारे डैड ने मेरी सर्जरी की और आज मैं जिंदा हूँ, इसीलिए मैं उनका कर्जदार हूँ। और वहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन तभी वही गुंडे डेव को पकड़ लेते हैं, जिनसे उसने बेरी को बचाया था और उसे बुरी तरीके से मारने लग जाते हैं। बेरी भी वहाँ जाता है तो गुंडे बेरी पर भी हमला करने लग जाते हैं, लेकिन बेरी अपनी पावर का यूज करके उन्हें बहुत आसानी से हरा देता है। ये देखकर डेव खुश होता है। वहीं हैरी उस एसिड टब के पास पहुंच जाता है और अपने डिवाइस से उस एसिड को बेअसर करने की कोशिश करने लग जाता है। वहीं एक्सल और जोई ने सिस्को और केलिन को बांध दिया था, मगर तभी राल्फ अपने नए सूट में वहां जाता है। सिस्को और केलिन ये देखकर खुश होते हैं। एक्सल राल्फ पर हमला कर देता है, लेकिन राल्फ उस पर हमला करके उसे बेहोश कर देता है। ये देखकर जोई एसिड को ऑन कर देती है और वो एसिड केलिन और सिस्को पर गिरने वाला था, लेकिन राल्फ बीच में आकर उन दोनों को बचा लेता है। राल्फ को लगता है कि उसकी पूरी बॉडी जल गई है, लेकिन उसे कुछ नहीं होता क्योंकि हैरी ने उस एसिड को बेअसर कर दिया था। इससे राल्फ और बाकी सब खुश होते हैं और अब जो एक्सल और उसकी माँ को किडनैप कर लेते हैं। मीडिया वाले भी वहाँ जाते हैं और वो राल्फ से क्वेश्चन पूछने लगते हैं। वो उसे स्टैचू मैन कहकर बुलाते हैं, लेकिन राल्फ को ये नाम पसंद नहीं होता, इसीलिए उसका नाम एलोंगेटेड मैन रखते हैं। लेकिन राल्फ को अभी भी ये नाम पसंद नहीं आता। जो है राल्फ से कहते हैं कि तुमने आज बहुत अच्छा काम किया और आगे भी तुम शहर को इसी तरह बचाते रहना। वहीं फिर दिखाया जाता है कि आयरिस बेरी से बात करने जाती है। वो उसे कहती है कि तुमने राल्फ से जो कुछ भी कहा उसका गहरा असर हुआ है और वो अपनी जान जोखिम में भी डालकर लोगों की मदद करता है। बेरी उसे कहता है कि यहाँ अंदर भी सब कुछ ठीक है क्योंकि मुझे एक नया दोस्त मिला है जिसकी मेरे डैड ने जान बचाई थी। फिर बेरी अपने हैंड को वाइब्रेट करके आयरिस से हाथ मिलाता है, इससे आयरिस खुश होती है। फिर हमें इस एपिसोड के एंडिंग सीन में दिखाया जाता है कि राल्फ और सिस्को कॉफी पीने के लिए जिटास में जाते हैं, मगर उनके पास कॉफी पीने के लिए पैसे नहीं होते क्योंकि अपना वॉलेट घर भूल आए थे। मगर तभी वहाँ डॉन नाम की एक लड़की आकर उनकी मदद करती है। राल्फ और सिस्को इससे हैरान होते हैं। डॉन उन्हें कहती है कि हमें हमेशा एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। उन दोनों को डॉन बहुत अजीब लगती है। फिर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। तभी हमें दिखाया जाता है कि डॉन अपनी डायरी में उन्हीं कोड के जरिए कुछ लिख रही होती है, जिन कोड को बेरी ने स्पीड फोर्स से बाहर आने के बाद लिखा था। फिर अब हमें जोए के घर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ जोए अपने आने वाले बेबी की तैयारियां कर रहे होते हैं ताकि उसका अच्छे से ख्याल रख पाए। सेसिल जोए से कहती है कि मैं पहले से कहीं ज्यादा मोटी होती जा रही हूँ। तभी वो जो के मन की बातों को समझने लगती है क्योंकि उसके पास टेलीपैथिक पावर आ गई थी। जोए को कुछ समझ नहीं आता क्योंकि वो सेसिल के बारे में सिर्फ मन में ही सोच रहे थे, इससे वो परेशान होते हैं। स्टार लैब में केलिन जब सेसिल का टेस्ट करती है तो उन्हें पता चलता है कि सेसिल का होने वाला बेबी मेटा नहीं है। तभी सेसिल केलिन का दिमाग पढ़ लेती है, जिससे उसे पता चल जाता है कि उसके होने वाला बेबी एक गर्ल है। आयरिस भी इससे खुश होती है। सेसिल को भी कुछ पता नहीं होता कि उसके पास टेलीपैथिक पावर कैसे आ गई, क्योंकि वो ना तो मेटा है ना ही उसका बेबी। केलिन सेसिल को बताती है कि तुम्हारी गर्भावस्था का नवीनतम चरण शुरू हो रहा है और ऐसा लगता है कि वास्तव में एक गुप्त डार्क मैटर है जो तुम्हारे मस्तिष्क में जब से छुपा हुआ था।
जब पहला कणाक विस्फोट हुआ था, जिस वजह से ही तुम्हें पावर मिली। जोए केलिन से कहते हैं कि क्या तुम सेसिल को इंसुलिन से ठीक कर सकती हो? केलिन उन्हें बताती है कि मैं ऐसा कर सकती हूँ, लेकिन इससे बच्चे के जन्म के बाद उसके लक्षणों में कमी आ सकती है। जोए अकेले में सेसिल से बात करते हैं। वो सेसिल से कहते हैं कि मैं बस यही चाहता हूँ कि तुम और बेबी सेफ रहो। हैरी को भी आयरिस और बाकी सब इस बारे में बता देते हैं। हैरी अभी भी बेरी को जेल से बाहर निकालने के लिए डेओ के खिलाफ सबूत ढूंढ रहा होता है, इसीलिए वो सभी से कहता है कि हमें बेरी को जेल से बाहर निकालने पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जब मैं गोरिल्ला प्रिजन में था तो बेरी ने मेरी जान बचाई थी। केलिन हैरी से पूछती है कि क्या तुम्हें डेओ के बारे में कुछ पता चला? हैरी बताता है कि उसने हफ्तों से कोई भी कदम नहीं उठाया और वो सभी पर गुस्सा करने लगता है क्योंकि वो डेओ पर ध्यान नहीं दे रहे थे। आयरिस हैरी से कहती है कि हम भी बेरी को जेल से बाहर निकालने के लिए तुम्हारी तरह मेहनत कर रहे हैं। वहीं हमें जेल में बेरी को दिखाया जाता है जिसने अब जेल में खुश रहने के तरीके ढूंढ लिए थे। वो बिग सर और मेयर बेलोच के साथ ताश खेल रहा होता है, जहां वो अपनी स्पीड की मदद से पत्ते चेंज करके ज्यादा खाना जीत रहा था। बातों ही बातों में मेयर बेलोच और बिग सर के बीच में बहस हो जाती है क्योंकि बिग सर ने उसे बदमाश कहा था। बेलोच भी गुस्से में उसे कह देता है कि तुमने एक मासूम को मारा था। इससे बिग सर को गुस्सा आ जाता है और वो वापस अपने सेल में आ जाता है। बेरी उसके पीछे आता है। बेरी उनसे पूछता है कि तुम मुझे सब कुछ बताओ कि तुम किस जुर्म के लिए यहाँ हो। बिग सर उसे एक न्यूज़पेपर दिखाते हुए बताते हैं कि कुछ सालों पहले मरकरी लेब्स में चोरी के बाद एक गार्ड का मर्डर हुआ था, जिसका दोषी मुझे ठहराया गया, जबकि मैं दोषी नहीं था, बल्कि उस गार्ड को किसी और ने मारा था और वो दिखने में बिल्कुल मेरे जैसा था। मैं बस वहाँ से गुजर रहा था और जब मैंने उस गार्ड को तड़पते हुए देखा तो मैं उसकी मदद करने गया, लेकिन तभी पुलिस वहाँ आ गई और उन्हें लगा कि मैंने उस गार्ड को मारा है। मैंने पुलिस वालों और लॉयर को ये बताने की बहुत कोशिश की, मैंने उस गार्ड को नहीं मारा, लेकिन किसी ने मेरा यकीन नहीं किया। वहीं फिर हमें सेंट्रल सिटी में दिखाया जाता है कि शहर की न्यूज मेयर कोर टेक्नोलॉजी नाम की एक टेक कंपनी का उद्घाटन करती है, जिसे इस तरह से डिजाइन किया गया था कि कोई मेटा ह्यूमन उस बिल्डिंग में चोरी नहीं कर सकता था। मगर तभी उस बिल्डिंग पर एक अजीब सी लाइट चमकती है और वो बिल्डिंग वहाँ से गायब हो जाती है। फिर हमें सिल्बर्ट नाम के मेटा ह्यूमन को देखते हैं जिसके पास चीजों को श्रिंक करने की सुपर पावर होती है और उसने ही उस बिल्डिंग को छोटा किया था। वो उस बिल्डिंग को उठाकर अपनी पॉकेट में रखकर वहाँ से चला जाता है। कुछ देर बाद जब जोए अपनी टीम के साथ वहाँ इन्वेस्टिगेशन कर रहे होते हैं, तभी सिस्को भी सेसिल के साथ वहाँ आ जाती है ताकि सेसिल उनकी मदद कर सके। सेसिल वहाँ के सभी लोगों का दिमाग पढ़ने लगती है, मगर उसे कुछ पता नहीं चलता। सिस्को को वहाँ आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज से सिल्बर्ट की एक फुटेज मिल जाती है जिसमें सिल्बर्ट अपनी शेलवे कार को अचानक से बड़ा कर देता है।
जिससे वो समझ जाते हैं कि वो वही मेटा ह्यूमन है जिसने कोड कंपनी को चुराया है। तभी जोए को बेरी का कॉल आता है। कुछ समय बाद स्टार लैब में जोए केलिन को बताते हैं कि बेरी ने मुझे बिग सर को जेल से आजाद करवाने को कहा है क्योंकि वो निर्दोष है और सालों पहले जिस गार्ड के मर्डर में उसे अरेस्ट किया गया था वो किसी और ने किया था। इसलिए बेरी ने कहा कि हमें उस आदमी को ढूंढना होगा। राल्फ और बाकी सभी इस केस को लेने के लिए तैयार नहीं होते, मगर हैरी उन्हें कहता है कि पहली बार जेल जाने के बाद बेरी ने हमसे कुछ मांगा है, इसीलिए हमें बिग सर को न्याय दिलाना होगा। तभी जो को पता चल जाता है कि उस मेटा ह्यूमन का नाम सिल्वर रडीन है और वो सिस्को और राल्फ के साथ उसके घर पर जाने के लिए निकल जाते हैं। वहीं हमें जेल में दिखाया जाता है कि बेरी बिग सर के पास जाता है और उन्हें कहता है कि मैंने अपने कुछ दोस्तों को तुम्हारे केस पर काम करने के लिए लगा दिया है और वो जल्दी तुम्हें निर्दोष साबित कर देंगे। बिग सर उसे कहते हैं कि वो तुम्हें बाहर नहीं निकाल पाए और मुझे नहीं लगता कि मैं कभी जेल से बाहर निकल पाऊंगा और तुम जो मुझे आशा दे रहे हो वो किसी काम की नहीं है, इसीलिए अपने दोस्तों से कहो कि अपना समय बर्बाद ना करें। वहीं जो है सिस्को और राल्फ के साथ सिल्वर के घर पर पहुंच जाते हैं। सिल्वर डोर खोलता है। सिस्को को वहाँ बहुत सारे रेप्लिका दिखाई देते हैं जो बिल्कुल असली जैसे लग रहे थे, क्योंकि वो सारी चीजें असली थी जिन्हें सिल्बर्ट ने श्रिंक कर रखा था। जोए को वहाँ सिल्बर्ट की सालों पहले की एक फोटो भी मिलती है जिसमें वो बहुत फिट नजर आ रहा था, इसीलिए उसे पूछते हैं कि सालों पहले जब मरकरी लैब्स के बाहर रॉबरी हुई थी तब तुम कहाँ थे। सिल्वर समझ जाता है कि उन्हें उस पर शक हो गया है, इसीलिए वो वहाँ रखी एक छोटी सी गन को अपनी पावर से फिर से बड़ा कर देता है और उन पर शूट करता है। वो सभी उसके वार से बच जाते हैं। सिल्बर्ट वहाँ से भागने की कोशिश करता है। जोए सिस्को और राल्फ भी नीचे आ जाते हैं, मगर सिल्बर्ट गली में छिपा हुआ था। वो जोए की कार पर हमला करता है, लेकिन जोए बच जाते हैं, मगर वो राल्फ और सिस्को पर अपनी पावर से हमला करके वहाँ से भाग जाता है। राल्फ और सिस्को बहुत छोटे हो जाते हैं, जोए से परेशान होते हैं और उन दोनों को स्टार लैब ले आते हैं। केलिन और हैरी को भी कुछ समझ नहीं आता। सिस्को और राल्फ अपनी अपनी पावर का यूज करके वापस नॉर्मल होने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो नॉर्मल नहीं हो पाते। तभी आयरिस भी वहाँ जाती है और उन्हें बताती है कि मुझे फेलिसिटी से पता चला है कि रे श्रिंक होने के लिए स्टार एलोय का उपयोग करता है जो उसके एटम सूट को सिकुड़ने की क्षमता देते हैं। मगर 10 अक्टूबर के दिन पामर टेक से मिश्र धातु का लास्ट डिपॉजिट ही चोरी हो गया। केलिन बताती है कि अक्टूबर 10 वही तारीख है जिस दिन बेरी स्ट्रीट फोर से बाहर आया था, जिससे वो समझ जाते हैं कि जब सिल्बर्ट को स्टार एलोय मिला तो उसी बस में बैठा होगा, जिससे उसके पास किसी भी चीज को छोटा या बड़ा करने की सुपर पावर आ गई। तभी वहाँ सेसिल भी आ जाती है जो उन्हें कहती है कि वही आदमी है जिसने बिग सर को फंसाया था और ये बहुत ही संयोग की बात है। तभी सिस्को और राल्फ भी वहाँ आने लगते हैं, मगर वो काफी छोटे होने की वजह से राल्फ आयरिस के पैरों के नीचे आ जाता है, जिससे वो पिचक गया था, मगर इलास्टिक मैन होने की वजह से उसे कुछ नहीं हुआ। सेसिल वापस जोए का दिमाग पढ़ने लग जाती है, मगर ये सब जोए को अच्छा नहीं लगता और वहाँ से चले जाते हैं। हैरी सिस्को की बजूका गन को स्टार एलोय की मदद से एक ऐसी गन बनाता है जो सिस्को और राल्फ को नॉर्मल कर सके, मगर जब वो उन दोनों पर इसे टेस्ट करता है तो वो नॉर्मल नहीं होते, बल्कि वो तेजी से वाइब्रेट होते हैं। सिस्को को कुछ समझ नहीं आता कि वो नॉर्मल क्यों नहीं हुए। कैलिन जब उनका टेस्ट करती है तो उसे पता चलता है कि हैरी की गन की वजह से राल्फ और सिस्को का एटॉमिक लेवल बिगड़ चुका है, जिससे उनके सेल बहुत तेजी से डिस्ट्रॉय हो रहे हैं और ऐसा ही होता रहा तो दस घंटों में पूरी तरीके से ब्लास्ट हो जाएंगे। इससे वो सभी बहुत परेशान हो जाते हैं। वहीं बेरी और डेव साथ में बात करते हैं। बेरी डेव से पूछता है कि अगर तुम जेल से आजाद हुए तो तुम कहाँ जाओगे? बिग सर उसे बताते हैं कि इस दुनिया में मेरा कोई नहीं है जो बाहर मेरा इंतजार कर रहा हो। बस मुझे एक जगह बहुत अच्छी लगती है जो चीन का एक छोटा सा गांव है जिसका नाम जियाजू है। वहाँ साधु एकांत में अपनी जिंदगी गुजारते हैं। दूसरी तरफ सिस्को और हैरी अकेले में बात करते हैं, क्योंकि सिस्को को भी पता चल गया था कि हैरी के बजूका ने उन्हें अनस्टेबल कर दिया है। सिस्को से बताता है कि तुम्हें हमें बड़ा नहीं छोटा करना है, जिससे हैरी को समझ आता है कि सिल्बर्ट की शक्ति सिर्फ एटम के बीच के स्पेस को नहीं हटाती बल्कि गुरुत्वाकर्षण कणों को भी हटाती है। इसीलिए उन्हें राल्फ और सिस्को पर सिल्बर्ट से वापस हमला करवाना होगा, मगर अब सिर्फ उनके पास 20 मिनट रह चुके थे। आयरिस को फेशियल टेक्नोलॉजी से पता चलता है कि सिल्बर्ट अभी एक वेदर म्यूजियम में मौजूद है, इसीलिए वहाँ से जाने के लिए निकल जाते हैं। वहीं सिल्बर्ट अपनी पावर की मदद से एक टेक्नोलॉजी को बहुत छोटा कर देता है। यह देखकर गार्ड बहुत डर जाता है और पुलिस को कॉल करने लगता है। अब राल्फ और सिस्को भी एक ड्रोन पर बैठकर उनके सामने आ जाते हैं ताकि उन पर हमला करें और वो वापस बड़े हो जाएं। मगर सिल्बर्ट उन्हें देख लेता है और कहता है कि तुम वापस कभी बड़े नहीं होगे। अब आयरिस और हैरी भी वैन लेकर वहां आ जाते हैं। सिल्बर्ट उन पर अपनी श्रिंक की हुई चीजों से उन पर हमला करने लगता है, मगर आयरिस और हैरी किसी तरह बच जाते हैं, लेकिन वो सिस्को के ड्रोन को ब्लास्ट कर देता है। राल्फ अपने हाथ की मदद से पैराशूट बनाकर सिस्को को बचा लेता है। अब उनके पास सिर्फ एक मिनट ही रह जाता है। हैरी कहता है कि हमें प्लान बी पर काम करना होगा और वो सिल्बर्ट के सामने आ जाता है और उस पर फायर करने लगता है, जिससे सिल्बर्ट भी उस पर हमला करता है। लेकिन राल्फ और सिस्को हैरी की जेब में छिपे हुए थे, इसीलिए वो वापस से नॉर्मल हो जाते हैं और हैरी को भी कुछ नहीं होता। और अब आयरिस भी पीछे से उस पर हमला करके उसे डैम्पर डिवाइस से शूट कर देती है ताकि उसकी पावर काम ना करे। राल्फ फिर से बड़ा होकर काफी खुश होता है। अब जोए भी वहाँ जाते हैं और वो सिल्बर्ट को हथकड़ी लगा देते हैं। हैरी सिल्बर्ट से उसके पंद्रह साल पहले किए गए जुर्म को कबूलने को कहता है, मगर उन्हें कुछ नहीं बताता और कहता है कि मैंने वहाँ चोरी नहीं की थी। अगले दिन बेरी जोए से बात करता है और वो काफी निराश हो जाता है। बिग सर भी समझ जाते हैं कि अच्छी खबर नहीं है। बेरी उसे बताता है कि सिल्बर्ट अपना जुर्म कबूल नहीं कर रहा है। बेरी काफी शर्मिंदा होता है और उन्हें कहता है कि तुम सही थे, मुझे तुम्हें आशा नहीं देनी चाहिए थी कि तुम जेल से बाहर निकलोगे। डेव से कहते हैं कि तुम्हें माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है और वो वहाँ से चले जाते हैं। मगर बेरी ने डिसाइड कर लिया था कि वो डेव को बाहर निकाल कर रहेगा, इसलिए जब रात को सब सो जाते हैं और सीसीटीवी दूसरी तरफ मुंह करता है तब बेरी अपनी सुपर स्पीड से बिग सर को लिए चाइना के गांव जियाजू में छोड़ आता है और कैमरे के मुंह होने से पहले अपने सेल में पहुंच जाता है। डेव जियाजू आकर काफी खुश होते हैं। वहीं घर पर सेसिल जोय से बात करती है। वो उन्हें कहती है कि तुम मेरी पावर को लेकर इतना परेशान क्यों हो। जोय से बताते हैं कि तुम अपनी पावर से मेरे मन की बात जानने की कोशिश करती हो और यही बात मुझे डराती है क्योंकि तुम मेरे हर डर को महसूस कर पाती हो, इसीलिए मैं नहीं चाहता कि तुम मुझे इस तरह देखो। सेसिल उन्हें कहती है कि मैं तुम्हारे बारे में कभी गलत नहीं सोचूंगी, चाहे तुम कैसी ही बेतुकी बातें करते हो, और मैं तुमसे ये वादा तो नहीं कर सकती कि मैं तुम्हारे दिमाग को नहीं पढ़ूंगी क्योंकि मेरा इन पावर पर काबू नहीं है, लेकिन मैं जानती हूँ कि तुम बहुत बहादुर और शानदार हो। जो ऐसे खुश होते हैं। वहीं स्टार में केलिन सभी को बताती है कि अब सिस्को और राल्फ नॉर्मल है, जिससे राल्फ खुश होता है। हैरी डिसाइड करता है कि वो डेव की चाल का पता लगा कर रहेगा कि वो इन मेटा ह्यूमन का क्या करने वाला है, क्योंकि वो सभी मेटा ह्यूमन अभी जेल में थे, इसीलिए उसे शक होने लग गया था कि डेव जरूर कुछ प्लान कर रहा है। वहीं हमें जेल में वार्डन को दिखाया जाता है जो बेरी के पास आता है। वो उसे कहता है कि कल डेव अचानक अपने सेल से गायब हो गया, इसीलिए मैंने सीसीटीवी फुटेज निकाली और तुम्हें क्या लगता है किसी हॉल में ही कैमरे लगे हुए हैं, मगर ऐसा नहीं है। और उसे बेरी की सेल में लगा हुआ हिडन कैमरा दिखाता है। इससे बेरी परेशान हो जाता है। वार्डन उसे बताता है कि तुम्हारे इस कैमरे की फुटेज से मुझे पता चला कि तुम असलियत में the flash हो, और वो उसे उसकी फोटो दिखाता हुआ कहता है कि तुम इस बात से इनकार नहीं कर सकते और ना ही भाग सकते हो। तभी बेरी को चक्कर आने लगते हैं क्योंकि उसने बेरी के खाने में ड्रग मिला दिया था। बेरी उसे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तो वार्डन उसे कहता है कि मैं एक मॉन्स्टर हूँ। तभी बेरी बेहोश हो जाता है। वार्डन बेरी को मेटा ह्यूमन सेल में डलवा देता है और अनुमेट को कॉल लगाता है कि तुम्हारी एक और मछली जाल में फंस चुकी है और मैं तुम्हें इसे बेचने के लिए तैयार हूँ। अनुमेट इससे खुश होती है। फिर अब हमें दिखाया जाता है कि वार्डन अनुमेट को अपने पर्सनल मेटा ब्लॉक में लेकर आता है, जहां उसने बेरी और बाकी सभी मेटा को रखा हुआ था। वार्डन अनुमेट को बताता है कि यहाँ कोई कैमरे नहीं है। फिर उसे एक एक करके सभी मेटा ह्यूमन के बारे में बताता है, जैसे मीना जो किसी भी चीज को जिंदा कर सकती थी, सिल्वर जो किसी भी चीज को छोटा कर सकता था, रेमसे डीकन जो किसी भी टेक्नोलॉजी को कंट्रोल कर सकता था, और बेकी शराब जो क्वांटम लेवल में हेर फेर करके अपने भाग्य को बदल सकती थी। और आखिर में वो उसे बेरी के बारे में बताता है जो एक स्पीस्टर था। अनुमेट वार्डन से कहती है कि मेरे पास ऐसे बहुत से ड्रग डीलर हैं जिन्हें मैं इन सभी को बड़ी कीमत पर बेच सकती हूँ, जिससे हम दोनों को बहुत प्रॉफिट होगा। अनुमेट इससे खुश होती है। वहीं हम राल्फ को देखते हैं जो जब अपने ऑफिस में जाता है तो वहाँ उसका पुराना दोस्त अर्ल मौजूद होता है, जो एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर था। वो उसे कहता है कि मुझे एक केस के सिलसिले में तुम्हारी मदद चाहिए जिससे हमें बहुत पैसा मिलेगा। तो राल्फ उसे कहता है कि अब मैं इसे काम नहीं करता, मैं सुधर चुका हूँ और मुझे नए दोस्त मिल गए हैं जो काफी अच्छे हैं और उन्हें मेरी परवाह है। अर्ल को इससे बुरा लगता है, इसीलिए उसे कहता है कि जब तुम अच्छे लोगों के करीब आते हो और वो तुम पर भरोसा करते हैं तो तुम सब कुछ गड़बड़ कर देते हो, इसीलिए जब तुम अपने नए दोस्तों को निराश कर दो तो अपने पुराने दोस्तों को याद कर लेना। वहीं हमें आयरिस और सेसिल को दिखाया जाता है जो जेल में बेरी से मिलने जाती है, मगर बेरी वहाँ नहीं होता। तभी वार्डन वहाँ जाता है जो उन्हें झूठ बताता है कि बेरी की कल एक गुंडे के साथ फाइट हो गई थी, मगर उसकी कोई गलती नहीं थी। फिर भी आयरन हाइट्स प्रोटोकॉल के अनुसार उसे अलग रखा गया, मगर सेसिल अपनी पावर से उसका दिमाग पढ़ लेती है कि अनुमेट के साथ मिला हुआ है और उसने बेरी और बाकी मेटा को बेचने की डील कर ली है, जिससे वो हैरान होती है। आयरिस भी समझ जाती है कि जरूर कुछ गड़बड़ है। फिर वो स्टार लैब आकर सभी को पूरी बात बताते हैं। जोए को बहुत गुस्सा आता है और वो कैप्टन को इस बारे में बताने जाने लगते हैं। तो सेसिल और आयरिस उन्हें समझाती है कि हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि हमारा विश्वास नहीं करेंगे और उन्हें लगेगा कि तुम बेरी को बचाने के लिए ऐसा कह रहे हो। जोए कहते हैं कि एरी हमारी मदद कर सकता था लेकिन वो कहाँ है? तो सिस्को ने बताता है कि वो अर्थ टू पर जेसी से मिलने गया है। तभी राल भी वहाँ जाता है और उसे अर्ल की बातों की वजह से बहुत गुस्सा आ रहा था, जिससे वो गुस्से की वजह से पूरी तरीके से अर्ल के रूप में बदल जाता है। सभी इससे हैरान होते हैं। राल भी इससे काफी परेशान होता है और वो खुद को शांत करके वापस नॉर्मल कर लेता है। इससे आयरिस को एक आइडिया आता है कि वो राल्फ को वार्डन बनाकर अनुमेट के साथ वार्डन की डील को कैंसिल कर सकते हैं। सभी को आइडिया अच्छा लगता है। वहीं हम डेओ और मालिश को देखते हैं जो बेरी पर नजर रख रहे थे क्योंकि अनुमेट उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी, क्योंकि उनका प्लान था कि वो सभी बस मेटा को जेल में इकट्ठा करेंगे और फिर बाद में डेओ उनकी पावर को एब्जॉर्ब कर लेगा, मगर ये सब उनके प्लान के हिसाब से नहीं हो रहा था। इसलिए मालिश डेओ से कहती है कि अब हम क्या करेंगे? तो डेओ से कहता है कि तुम बस देखती जाओ, बेरी बाहर निकलने का कोई ना कोई तरीका निकाल लेगा। वहीं बेरी टॉयलेट में रुई को डालकर उसे जाम कर देता है। जब अगले दिन सफाई करने के लिए ऑफिसर आते हैं तो बेरी चालाकी से दो बैटरी हासिल कर लेता है। वहीं हमें स्टार लैब में राल्फ को दिखाया जाता है जो वार्डन का रूप लेने की कोशिश कर रहा होता है, मगर ऐसा नहीं कर पाता। तो केलिन उसे समझाती है कि तुम्हारे सेल्स तुम्हारे थॉट के साथ जुड़े हुए हैं, इसीलिए तुम्हें उस व्यक्ति के बारे में सोचना होगा जिसके रूप में तुम बदलना चाहते हो। राल्फ जब फिर से कोशिश करता है तो वो वार्डन में बदल जाता है। राल्फ भी इससे खुश होता है, मगर जब वो खड़ा होता है तो नीचे गिर जाता है क्योंकि उसके सेल्स ठीक से स्टेबल नहीं हो पा रहे थे।
वहीं बेरी बैटरी और कुछ चीजों की मदद से एक खास लिक्विड बनाता है, जिसे जब वो सेल के लॉक में डालता है तो सभी के लॉक खुल जाते हैं और वो सभी काफी खुश होते हैं। मगर डीकन सभी से कहता है कि हम एक पुलिस वाले पर भरोसा नहीं कर सकते। तो बेरी उन्हें बताता है कि मैं एक ऑफिसर नहीं बल्कि अभी एक कैदी हूँ और मैं तुम सभी को अनुमेट का गुलाम बनने नहीं दे सकता। तो डीकन भी उसकी बात मान लेता है, मगर बेकी उन्हें कहती है कि मैं यहीं रहूंगी क्योंकि पिछली बार जब मैं बाहर गई थी तो मेरे लक फील्ड की वजह से पूरा शहर बर्बाद होने वाला था और अब मैं दोबारा ऐसा करना नहीं चाहती। तो बेरी उसे समझाता है कि अगर अनुमेट ने तुम्हें भेज दिया तो तुम्हारी शक्तियों का इस्तेमाल बहुत से लोगों को चोट पहुंचाने के लिए किया जाएगा, इसीलिए इसे रोकने का एक ही तरीका है कि तुम्हें हमारे साथ भागना होगा। तो बेकी भी उसकी बात मान लेती है। फिर बेरी अपने द्वारा बनाए गए लिक्विड से नीचे टनल के लॉक को खोल देता है क्योंकि वार्डन की एक खास जेल पुरानी आयरन हाइट जेल के ऊपर बनी हुई थी, इसीलिए वो सभी सीवर में होते हुए वहाँ से निकलने लगते हैं। वहीं राल्फ भी वार्डन बनकर अनुमेट से मिलने के लिए उसके बार में जाता है, मगर उसकी बॉडी चेंज होने की वजह से उसे चलने में दिक्कत आ रही थी, मगर फिर भी वो वार्डन बनने का नाटक करता है। अनुमेट का असिस्टेंट नोरोक वार्डन के पास आता है। वो उसे कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो राल्फ उसे कहता है कि मुझे अनुमेट से डील के बारे में बात करनी है। तो नोरोक उसे अपने साथ ले जाता है। वार्डन के बेस में राल्फ उसे कहता है कि सीसीपीडी को मेरी पर्सनल मेटा ह्यूमन विंग का पता चल गया है, इसीलिए हमें अपनी डील को थोड़ा आगे बढ़ाना होगा, इसीलिए मैं तुम्हें कुछ दिनों बाद मेटा ह्यूमन लाकर दे सकता हूँ। तो अनुमेट भी उसकी बात मान लेती है, मगर तभी राल्फ का खुद पर कंट्रोल नहीं रहता और वो वार्डन से राल्फ में बदल जाता है। ये देखकर अनुमेट उस पर हमला करने लगती है, लेकिन राल्फ सेफली वहाँ से निकल जाता है। अनुमेट असली वार्डन से बात करती है और उसे पूरी बात बताती है। वार्डन ये देखकर बहुत गुस्सा होता है कि बेरी और बाकी सभी मेटा भाग गए हैं, इसीलिए अपने ऑफिसर को उन्हें पकड़ने के लिए भेज देता है। वहीं स्टार लैब में आयरी सभी से कहती है कि अब हमारे पास बेरी को बचाने का कोई तरीका नहीं है, इसीलिए हम आयरन हाइट जाकर खुद ही बेरी और बाकी मेटा को अनुमेट से बचा लेंगे। सिस्को भी उसकी बात मान लेता है और वो राल्फ से कहता है कि हमें चलना चाहिए, मगर राल्फ ने कहता है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकता क्योंकि तुम मेरे बिना ही अच्छे से बेरी को बचा सकते हो। मैं हर बार मुसीबत खड़ी कर देता हूँ, मैंने तुम सभी को निराश किया और वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ बेरी और बाकी सभी सीवर से आगे बढ़ रहे होते हैं, तभी वो देखते हैं कि वहाँ एक वर्कर पाइप की रिपेयरिंग कर रहा होता है। ये देखकर सिल्बर्ट और डीकन उसे मारने लगते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वो बाहर जाकर पुलिस को उनके बारे में बता देगा, मगर बेरी उन्हें ऐसा करने से मना करता है और खुद ही उस वर्कर की जान बचाने के लिए उसे बेहोश कर देता है। अब वो पुरानी जेल के मेन डोर पर पहुंच जाते हैं जहां से वो बाहर निकल सकते थे, मगर वहां लॉक लगा हुआ था, इसीलिए डीकन उसे मैनुअली हैक करके खोलने की कोशिश करने लगता है क्योंकि अभी जेल के अंदर होने से उन सभी की पावर काम नहीं कर रही थी। बेकी बेरी के हाथ पर पट्टी बांधने लगती है क्योंकि उस वर्कर के मुक्का मारने की वजह से उसके हाथ में फ्रैक्चर हो गया था। बेरी उसे पूछता है कि जब तुम यहाँ से आजाद हो जाओगी तो तुम क्या करोगी? बेकी उसे बताती है कि मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने अपनी शक्तियों से कई लोगों को चोट पहुंचाई है, मगर तुम ऐसे नहीं हो, तुम सभी लोगों की जान की परवाह करते हो। तो बेरी उसे बताता है कि मुझ पर झूठा आरोप लगाया गया है, मैंने डेवो को नहीं मारा। तुम्हें पता है कि हर मेटा अपनी पावर्स का उपयोग लोगों को चोट पहुंचाने के लिए नहीं करता, कुछ इन पावर्स का उपयोग लोगों की रक्षा करने के लिए करते हैं। इसीलिए पावर डिसाइड नहीं करती कि हम कौन हैं, बल्कि हम खुद डिसाइड करते हैं कि हम अच्छे हैं या बुरे। बेकी भी उसकी बात समझ जाती है। वहीं हम केलिन को देखते हैं जो राल्फ को समझाने जाती है, लेकिन उसकी बात नहीं सुनता। तो केलिन अपने हाथ पर घाव करके खुद को किलर फोर्स में बदल लेती है और राल्फ को समझाती है, मगर राल्फ उसे कहता है कि मैं हर बार काम बिगाड़ देता हूँ। तो किलर फोर्स उसे कहती है कि वो सभी तुम्हारे दोस्त हैं। और बातों ही बातों में राल्फ को एक आइडिया आता है जिससे वो बेरी को जेल से आजाद करवा सकता था। दूसरी ओर डीकन अपनी स्किल का यूज करके पुरानी जेल के लॉक को खोल देता है, जिससे वो सभी जेल से बाहर निकल जाते हैं और अब बाहर आने की वजह से उनकी पावर भी काम करने लग जाती है। लेकिन तभी वार्डन अपने पुलिस ऑफिसर के साथ आकर बेरी के पैर में डेम्पर कस पहना देता है। ये देखकर मीना अपनी पावर से एक ईगल को जिंदा करके वार्डन पर हमला करने लगती है और डीकन भी वहाँ के सारे कैमरों को खराब कर देता है और वार्डन से कहता है कि तुम अब नहीं बचोगे। तो वार्डन उन्हें कहता है कि अगर तुम सभी बदला लेना चाहते हो तो बेरी से लो, क्योंकि वो फ्लैश है और उसने तुम सभी को आजाद इसलिए किया ताकि वो वापस से तुम्हें पकड़ सके। इससे उन सभी को गुस्सा आता है और डीकन अपनी पावर से उस डेम्पर को हैक करके बेरी को चोट पहुंचाने लगता है और सिल्वर भी उसे छोटा करने लगता है, मगर बेकी उन्हें रोक लेती है क्योंकि वो समझ गई थी कि वो सभी गलत कर रहे हैं और फ्लैश लोगों की जान बचाता है। इसीलिए सभी से कहती है कि तुम इसे चोट नहीं पहुंचा सकते, मगर उसकी नहीं सुनते और मीना उस पर ईगल से हमला करने लगती है, मगर बेकी अपनी गुड लक फील्ड पावर को एक्टिवेट करती है जिससे सभी उल्टा हो जाता है और मीना और बाकी सभी इधर उधर टकराने से बेहोश हो जाते हैं। बेरी से खुश होता है। वार्डन अपने साथियों के साथ उसे शूट करने लगता है, मगर तभी वहाँ अनुमेट भी आ जाती है और वो बेकी को मारने के लिए उस पर हमला करने लगती है। लेकिन तभी वहाँ एक गैस बम गिरता है जिससे वो सभी बेहोश होने लगते हैं और अनुमेट की पावर की वजह से वार्डन के सभी साथी मारे जाते हैं और ये सब बेकी के गुड लक फील्ड की वजह से होता है। तभी वहाँ एक जोरदार रोशनी होती है और बेरी दूर गिर जाता है क्योंकि वहाँ डेव आ गया था। ये देखकर अनुमेट वहाँ से भाग जाती है। अब सिल्बर्ट और बाकी सभी भी वहाँ जाते हैं, लेकिन डेव की चेयर की वजह से उन सभी की पावर काम नहीं कर रही थी। डेव अपनी चेयर की मदद से उन सभी मेटा की पावर को एक एक करके एजो करने लगता है। बेकी बेरी से मदद मांगने लगती है तो बेरी उसकी तरफ भागता हुआ उसकी मदद करने जाने लगता है, लेकिन इसमें देर हो जाती है और अब डेओ सभी की पावर एजो करने के बाद बेकी की बॉडी में आ गया था और उसे दूर फेंक कर वहाँ से जाने लगता है। वार्डन को भी होश आ जाता है और वहाँ से निकलने लगता है, लेकिन डेओ उसे पकड़ लेता है और उसे तड़पा कर मार डालता है। मालिश भी कंप्यूटर की मदद से ये सब देख रही होती है और इससे काफी हैरान होती है कि डेओ अब काफी बुरा बन गया है और उसे लोगों के लाइफ की कोई परवाह नहीं रही। डेओ वहाँ से निकल जाता है। बेरी से काफी दुखी होता है कि डेओ ने सभी को मार दिया। तभी वहाँ सिस्को और किलर फोर्स भी आ जाते हैं। बेरी उन्हें बताता है कि ये सब डेओ ने किया। किलर फोर्स अपनी पावर से बेरी के टेम्पर कप्स को तोड़ देती है और उसे कहती है कि हमें यहाँ से निकलना होगा। बेरी उन्हें कहता है कि मैं यहाँ से कहीं नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि जब तक तुम मुझे कानूनी तौर पर बाहर नहीं निकाल देते तब तक मैं खुद को पूरी तरीके से स्वतंत्र महसूस नहीं कर सकता। सिस्को उसके बाद समझ जाता है और वो किलर फोर्स के साथ वहाँ से निकल जाता है। अब बेरी अपनी स्पीड से वापस से पुराने सेल में आ जाता है। फिर हम अगले दिन कोर्ट का सीन देखते हैं जहाँ सेसिल ने कोर्ट में अपील की थी कि उनके पास कुछ सबूत हैं जिससे आज बेगुनाही साबित की जा सकती है। तभी वहाँ क्लिफर्ड डेओ आ जाता है जो दरअसल राल्फ होता है। ये देखकर जज हैरान हो जाते हैं और उसे कहते हैं कि तुम मर चुके थे। तो डेओ के बेश में राल्फ ने कहता है कि मुझे चाकू मारा गया था और मैंने किसी को मेरे झूठे मर्डर केस में फंसाने की बातें सुनी थी, फिर मैं बेहोश हो गया, मगर जब आज सुबह मेरी आंख खुली तो मैं अपने घर पर था। जज को भी कुछ समझ नहीं आता और वो डेओ को जिंदा देखकर उन्हें बेरी को जेल से रिहा करना पड़ता है। बेरी के जेल से रिहा होने के बाद सब जोए के घर पर पार्टी करते हैं और सभी बहुत खुश होते हैं। बेरी सभी को बताता है कि सेंट्रल सिटी में बहुत से मेटा है, लेकिन डेओ सिर्फ बस मेटा की पावर को ही हासिल कर रहा है, इसीलिए मुझे लगता है कि उसे किसी चीज के लिए सभी बस मेटा की पावर चाहिए। तो सिस्को से कहता है कि हमारे पास भी एक बस मेटा है जो राल्फ था। तभी राल्फ भी वहाँ जाता है। वही हम डेओ के अड्डे का सीन देखते हैं जहाँ डेओ मालिश के पास आता है और उसे ड्रिंक करने को कहता है। मालिश उसे पूछती है कि तुमने वार्डन को क्यों मारा, तो डेओ से कहता है कि उसका मरना जरूरी था। तो मालिश उसे बताती है कि हमारा प्लान था कि हम सभी बस मेटा को साथ में इकट्ठा करेंगे और फिर तुम उनकी पावर हासिल करोगे, लेकिन तुम प्लान।